लेकिन अब क्या हुआ कि ए बिजनेस में टाइम कम देने लगा है, तो बी बोल रहा है कि तुम तो इतना टाइम देते नहीं हो, मैं ज़्यादा टाइम देता हूँ तो मुझे प्रॉफिट पर हिस्सा भी ज़्यादा मिलना चाहिए, मुझे प्रॉफिट का शेयर कितना मिलना चाहिए, आपसे ज़्यादा मिलना चाहिए। तो इस बात पे ए भी एग्री हो जाता है, क्योंकि ए को भी मालूम है कि वो कम टाइम दे रहा है फर्म को, सो वो एग्री हो जाते हैं और वो अपना शेयर सेक्रीफाइस करके बी को दे देता है थोड़ा सा। तो उसमें से क्या होता है, इक्वल शेयरिंग रेशियो कन्वर्ट हो जाएगी अनइक्वल में, वो शेयरिंग बन जाएगी three is to two, four is to two या कुछ भी, ठीक है, जो भी वो डिवाइड करेंगे आपस में वो रेशियो वो बन जाएगी जित according to their work. Okay, उस सिचुएशन को हम बोलते हैं change in profit share ratio among the existing partners. Hello दोस्तों, welcome to tutorstips.com। मैं हूं आपका अपना अकाउंटिंग दोस्त सरबजीत सिंह। आज के लेक्चर में हम कवर करने वाले हैं पार्टनरशिप का थर्ड चैप्टर, जिसका नाम है change in profit sharing ratio among the existing partners. इस टॉपिक में हम स्टडी करेंगे सबसे पहले change in profit sharing ratio होता क्या है, means meaning of this, and उसके बाद हम करेंगे determination of sacrifice and gaining ratio, उसके बाद हम करेंगे अकाउंटिंग ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल, फिर करेंगे accounting treatment of reserves and accumulated profit और लॉसेस, और फिर करेंगे revaluation of assets and reassessment of liabilities, और लास्ट में करेंगे एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल। पार्टनरशिप के दो चैप्टर हम ऑलरेडी डाल चुके हैं, जो हम आज थर्ड चैप्टर शुरू करने वाले हैं। तो मैं आपको आई बटन में लिंक दे दूंगा दोनों ही चैप्टर्स का, आप उनको देख लीजिए। उनकी काफ़ी नंबर्स ऑफ वीडियोस हैं, पहले चैप्टर की एट है और दूसरे चैप्टर की फोर है शायद। ओके, सबसे पहले हम करेंगे meaning of change in profit sharing ratio among partners. So topic को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स और के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। Change in profit sharing ratio means partner के बीच जो एग्जिस्टिंग प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है उसको अब चेंज करना है। सपोज पार्टनर्स के बीच एग्जिस्टिंग प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है इक्वल, दो पार्टनर है ए एंड बी, वो इक्वली प्रॉफिट को शेयर कर रहे हैं। लेकिन अब क्या हुआ कि ए बिजनेस में टाइम कम देने लगा है, तो बी बोल रहा है कि तुम तो इतना टाइम देते नहीं हो, मैं ज़्यादा टाइम देता हूँ तो मुझे प्रॉफिट पर हिस्सा भी ज़्यादा मिलना चाहिए, मुझे प्रॉफिट का शेयर कितना मिलना चाहिए, आपसे ज़्यादा मिलना चाहिए। तो इस बात पे ए भी एग्री हो जाता है, क्योंकि ए को भी मालूम है कि वो कम टाइम दे रहा है फर्म को, सो वो एग्री हो जाते हैं और वो अपना शेयर सेक्रीफाइस करके बी को दे देता है थोड़ा सा। तो उसमें से क्या होता है, इक्वल शेयरिंग रेशियो कन्वर्ट हो जाएगी अनइक्वल में, वो शेयरिंग बन जाएगी three is to two, four is to two या कुछ भी, ठीक है। जो भी वो डिवाइड करेंगे आपस में वो रेशियो वो बन जाएगी जित according to their work. Okay, उस सिचुएशन को हम बोलते हैं change in profit share ratio among the existing partners. अब जब एग्जिस्टिंग पार्टनर्स में प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो चेंज होती है तो क्या होता है, जितना शेयर एक बंदा गेन कर रहा है दूसरा बंदा उतना ही सेक्रीफाइस करेगा। वो एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं गेन करने वाले, या फिर सेक्रीफाइस करने वाले भी एक से ज़्यादा हो सकते हैं, लेकिन गेनिंग एंड सेक्रीफाइस का टोटल जो है ऑलवेज इक्वल ही रहेगा। ओके, सो चलिए आगे बढ़ते हैं हम। आगे हमारे पास है डिटर्मिनेशन ऑफ सैक्रिफाइसिंग रेशो या फिर गेनिंग रेशो। अब दोनों ही रेशो आपको हर एक समय निकालनी पड़ेगी, सैक्रिफाइसिंग भी गेनिंग भी, because एक पार्टनर आपका सेक्रीफाइस कर रहा होगा तो दूसरा पार्टनर आपका गेन भी कर रहा होगा। ओके, एक से शेयर जाएगा तभी दूसरे के पास आएगा, अगर एक ही नहीं छोड़ेगा तो दूसरे के पास आने का कोई सवाल ही नहीं पैदा होता। ओके, अब सबसे पहले हम पढ़ते हैं सैक्रिफाइसिंग रेशियो। सैक्रिफाइसिंग रेशियो होती है जो पार्टनर अपना शेयर सैक्रिफाइस कर रहा है, मीन्स दूसरे पार्टनर को अपना शेयर दे रहा है, वो कंप्लीट शेयर नहीं दे रहा, वो वो देगा शेयर का कुछ पोर्शन। मीन्स अगर वो 50% का मालिक था फर्म में, अब वो रह गया 30% का, जो 20% है उसने दे दिया दूसरे पार्टनर को। ओके, अब सेक्रीफाइस रेशियो कैलकुलेट करने का सिंपल सा फार्मूला है, old ratio minus new ratio. Old से अब जब न्यू रेशियो निकालोगे तो आपके पास सेक्रीफाइस रेशियो निकल के आ जाएगी। जैसे आप जो मैंने ऊपर एग्जांपल दी उस एग्जांपल के हिसाब से पहले था 50%, अब है 30%। ओल्ड 50 माइनस न्यू 30, तो अपने सेक्रीफाइस रेशियो कितनी आ गई 20%। तो चलिए अब आगे हम कर लेते हैं गेनिंग रेशो। गेनिंग रेशो क्या होती है, जब एक पार्टनर दूसरे पार्टनर से उसका शेयर का कुछ पोर्शन एक्वायर करता है, उसे क्या हो रहा है, उसे शेयर मिल रहा है किसी और पार्टनर का, तो वो एक्वायर कर रहा है तो वो गेन कर रहा है, उसको शेयर में गेन मिल रहा है। ओके, अब गेनिंग रेशो का फार्मूला ऑपोजिट होता है सेक्रीफाइसिंग रेशो से। Gaining ratio is equal to new share minus old share. अब ये ऑपोजिट हम क्यों करते हैं, क्योंकि अगर हम ओल्ड माइनस न्यू करेंगे तो इसकी माइनस में फिगर आएगी, तो माइनस में कई स्टूडेंट फिर लिख देते हैं वैसे ही, लेकिन वो माइनस में लिखना बनता नहीं है। ओके, इसलिए इसका फार्मूला बनाया है न्यू माइनस ओल्ड, क्योंकि इसकी न्यू ज़्यादा होगी ओल्ड कम होगी। ओके, क्योंकि न्यू ज़्यादा इसलिए होगी क्योंकि ये गेन कर रहा है, ये शेयर एक्वायर कर रहा है, इसके पास जो था उससे भी ज़्यादा ये ले रहा है अब। ओके, जैसे अगर मैं अपनी पुरानी एग्जांपल कंटिन्यू करूं, जैसे पहले एक पार्टनर ने 20% छोड़ा था दूसरे के लिए, तो जो सेकंड पार्टनर है, जो गेनिंग पार्टनर है, उसको, उसको क्या होगा, उसको 20% मिल जाएगा। 50 प्लस 20 करेगा तो उसके पास टोटल कितनी न्यू रेशो होगी, 70। ओके, ओल्ड कितनी है, 50। 70 माइनस 50 तो हमारे पास गेनिंग रेशो कितनी आएगी, 20। तो सेक्रीफाइसिंग भी 20 थी और गेनिंग भी हमारी कितनी आ गई, 20। तो ये हमारा सॉल्व हो चुका है। अब एक फॉर्मूले से भी निकाल सकती हो गेनिंग और सेक्रीफाइसिंग रेशो, मींस जो एक ही फार्मूला दोनों में से एक्सेप्ट कर लो, या फिर ओल्ड माइनस न्यू या फिर न्यू माइनस ओल्ड। अगर आप ओल्ड माइनस न्यू कर रहे हो तो उसका मतलब क्या है कि जब तो पॉजिटिव आएगी तब वो सेक्रीफाइस है, जब वो नेगेटिव वैल्यू देगा फार्मूला तो वो गेनिंग है। ओके, अब determination of sacrificing ratio and gaining ratio को और अच्छी तरीके से समझने के लिए मैं आपको एक इलस्ट्रेशन करा देता हूँ प्रैक्टिकली, ताकि आपको कैलकुलेट करना समझ आ जाए कैसे करना है। सो TS Grewal की बुक में मैं आपको इलस्ट्रेशन करा रहा हूँ। इलस्ट्रेशन है हमारी, Amit and Sumit are partner in the firm sharing profit in the ratio of two is to one. It was decided by them to share profit equally with effect from 1st April 2019. Calculate the sacrificing and gaining ratio. अब अमित एंड सुमित पार्टनर है, प्रॉफिट शेयर रेशो उनकी है टू इज टू वन की, मीन्स टू इज टू वन की रेशो है। अब वो चाहते हैं कि हमारी फर्स्ट अप्रैल 2019 से इक्वल हो जाए रेशो, तो इक्वल करेंगे तो चेंज होगी ना रेशो। आपको दोनों रेशो गिवन दे दी, तो आपने क्या करना है, सेक्रीफाइस रेशो निकालने के लिए आपने फॉर्मूला लगाना है old minus new, gaining ratio निकालने के लिए आपने फॉर्मूला लगाना है न्यू माइनस ओल्ड। आप दोनों में से कोई भी एक फॉर्मूला लगा के सम को कर सकते हो, वो आपके लिए इजी रहेगा। एक फिगर माइनस में आएगी, एक फिगर प्लस में आएगी। मैं ऑलवेज क्वेश्चन करता हूँ सेक्रीफाइसिंग रेशियो से ओल्ड माइनस न्यू करके। अब आपको तो मालूम नहीं है कि आप गेन निकालने वाले हो कि, अ, सेक्रीफाइस निकालने वाले हो, तो आपको एक ही फार्मूला लगाना पड़ेगा, या तो सेक्रीफाइसिंग है या तो गेन। तो चलिए हम सबसे पहले लिख लेते हैं न्यू प्रॉफिट शेयर रेशियो कितनी है आपकी one is to one and old profit share ratio है हमारी two is to one. Sacrificed share का हम फार्मूला लगा लेते हैं, उसमें क्या करेंगे, ओल्ड शेयर माइनस कर देंगे न्यू शेयर। तो सबसे पहले हम अमित का कैलकुलेट कर लेते हैं। सो लिखिए sacrifice share by Amit is equal to आ गया हमारे पास टू बाय थर्ड, क्योंकि रेशो ओल्ड कितनी है टू उसकी है और वन किसकी है सुमित की। तो two by third minus one by two, one by two क्यों किया? क्योंकि इक्वल रेशो है। इन दोनों को हमने एलसीएम लेके four minus three by six कर दिया और निकल के हमारे पास आ गया वन बाय सिक्स। जब पॉजिटिव आ गया, माइनस में नहीं आया, तो जे हमारी रेशो निकली सेक्रीफाइसिंग। सेम ही हम सुमित का कैलकुलेट कर लेते हैं। सुमित का ओल्ड शेयर कितना है? वन ओवर थ्री माइनस करोगे वन ओवर टू तो हमारा एलसीएम लेंगे डिवाइडर बाय सिक्स आ जाएगा और टू माइनस थ्री आ गया, तो ये हमारा माइनस में निकल के आ गया वन बाय सिक्स। तो जे हमारा क्या है? गेन। ओल्ड माइनस न्यू करने के बाद अगर माइनस में फिगर आती है वो गेन होता है, अगर प्लस में फिगर आती है तो वो हमारा सेक्रीफाइस होता है। अब ऐसे ही हम फटाफट से एक इलस्ट्रेशन और कर लेते हैं जिसमें आपको फोर नंबर ऑफ केसेस दिए हुए हैं, जिस केसेस के अकॉर्डिंग ही आपको क्वेश्चंस आने वाले हैं आपकी बुक में। तो ये केसेस को मैं वन बाय वन आपको समझा देता हूँ। पहले हम इलस्ट्रेशन को रीड आउट करते हैं। X Y and Z are partner sharing profit in the ratio of five is to three is to two. Calculate new profit sharing ratio, sacrificing ratio, gaining ratio in each of the following case. अब जो पिछली इलस्ट्रेशन की है हमने, उस इलस्ट्रेशन में हमें ओल्ड और न्यू दोनों ही रेशो गिवन थी। अब इसमें क्या बोला है, ओल्ड रेशो हमें गिवन है और न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो भी कैलकुलेट करने को बोला है, सेक्रीफाइसिंग एंड गेनिंग रेशो भी कैलकुलेट करने को बोला है अकॉर्डिंग टू केस जो हमें केस दिए हुए हैं। टोटल फोर केसेस हमें दिए हुए हैं, जिसमें फर्स्ट केस है if Z acquire one fifth share from X. Z ने एक्स से वन फिफ्थ शेयर एक्वायर किया हुआ है फर्स्ट केस में, इसमें वाई का कोई लेना देना नहीं है, एक्स सेक्रीफाइस करेगा, जेड क्या करेगा, गेन करेगा, वो एक्वायर कर रहा है। ओके, अब जब भी आपने क्वेश्चन सॉल्व करना है change in profit share ratio का, तो वर्डिंग को बहुत ही ध्यान से रीड आउट करना है। जहां पर लिखा हुआ है देखो हमारे पास क्या, one fifth share from X, ना कि one fifth share of X share, means उसके शेयर में से वन फिफ्थ हिस्सा नहीं लेना, वन फिफ्थ शेयर ही ले लेना है। जितना भी उसका शेयर है वो उसमें से हम माइनस करेंगे, ना कि उसके शेयर का कैलकुलेट करना है। ओके, लास्ट केस में जो मैं बोल रहा हूँ वो भी आएगा। इस केस में सिंपल सा लिखा हुआ है कि शेयर जो है वन फिफ्थ ले लिया, वन बाय फिफ्थ शेयर ले लिया है, तो सिंपली सब्ट्रैक्ट करके हम निकाल सकते हैं इसको।
तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम कैलकुलेट करेंगे एक्स का न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो। उसमें हम क्या करेंगे, जो ओल्ड रेशो हमें दी है उसमें से हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे जो शेयर वाई जेड ने ले लिया है एक्स से। Okay, so is equal to old share minus share acquire by Z. So X का ओल्ड शेयर कितना है, फाइव बाई टेन, तो एक्वायर कितना किया है उसको माइनस कर देते हैं, वन फिफ्थ एक्वायर हुआ है, ठीक है, वन बाई फिफ्थ एक्वायर हो गया। इसका एलसीएम लेंगे, टेन हमारा एलसीएम आ गया, फाइव माइनस हो जाएगा टू एलसीएम लेने से। ओके, तो माइनस होने के बाद हमारे पास जो न्यू शेयर ऑफ ए आया है वो निकल के आ जाएगा थ्री बाय टेन। अब वाई के शेयर में कोई चेंज नहीं है क्योंकि इस केस में ओनली जेड एक्स से एक्वायर कर रहा है, वाई का कोई लेना देना नहीं है, वाई को ऐसे का ऐसे ही रहने दो जैसे वो है, उसका शेयर रहेगा थ्री बाय टेन। अब जेड का शेयर कितना है हमारे पास, जेड का शेयर है टू बाय टेन और उसने एक्वायर किया है एक्स से वन फिफ्थ, तो इन दोनों का हम टोटल लगा लेंगे तो न्यू शेयर ऑफ जेड निकल जाएगा। तो न्यू शेयर ऑफ जेड निकालने के लिए हम क्या करेंगे, two by ten plus one by five. अब प्लस करने के लिए हमने एलसीएम लिया तो हमारे पास आ गया two plus two divided by ten, तो ये हमारा शेयर निकल के आ गया four by ten. X Y Z की न्यू प्रॉफिट शेयर रेशो बन जाएगी three is to three is to four, three three four की न्यू प्रॉफिट शेयर रेशो तीनों की बन गई। क्लियर। नेक्स्ट केस समझते हैं हम। सेकंड केस में क्या लिखा है, if Z acquires one fifth share equally from X and Y. अब इस केस में क्या हो रहा है, शेयर जेड को वन फिफ्थ ही मिल रहा है तो जेड का तो सेम ही कैलकुलेशन हो जाएगा जैसे हमने पहले केस में किया था, लेकिन जो शेयर एक्वायर हो रहा है वो एक्स से भी हो रहा है और वाई से भी हो रहा है, किस रेशो में, इक्वल रेशो में, उसकी हमें कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। पहले तो कितना कितना एक्वायर हो रहा है उसको, उसका अमाउंट कैलकुलेट कर लेते हैं। अब टोटल वन फिफ्थ शेयर एक्वायर हो रहा है, इक्वली इसको डिस्ट्रीब्यूट करना है तो मल्टीप्लाई बाय कर दोगे अब वन बाय टू, तो ये हमारा अमाउंट आ जाएगा one by ten each. X से भी वो वन बाय टेन शेयर लेगा और वाई से भी वो वन बाय टेन शेयर लेगा। ओके, तो फिर हम एक्स का अब न्यू शेयर कैलकुलेट कर लेते हैं। वो कैसे करेंगे, old share minus acquired by Z. तो ओल्ड शेयर कितना है हमारे पास, फाइव बाय टेन, माइनस करना है हमने कितना, वन बाय टेन, तो जो निकल के हमारे पास आ गया फोर बाय टेन। ओके।
सेम वे ही हम कैलकुलेट कर लेंगे y का शेयर। Y का हमारे पास शेयर है थ्री बाई टेन, उसमें से हम माइनस करेंगे वन बाई टेन, तो हमारा आ गया y का शेयर आ जाएगा टू बाई टेन। अब z का शेयर कैलकुलेट करने के लिए हम जो दोनों का सेक्रीफाइस ऐड कर देंगे z के शेयर में। Z का पुराना शेयर है टू बाई टेन, उसमें हम ऐड कर देंगे जो x ने सेक्रीफाइस किया वन बाई टेन और जो y ने सेक्रीफाइस किया प्लस वन बाई टेन। जब तीनों को प्लस किया तो हमारे पास शेयर बन जाएगा फोर बाई टेन। सो इस केस में न्यू प्रॉफिट शेयर रेशो आ जाएगी फोर टू फोर की। अब इसको थोड़ा अगर आप कट कर लोगे टू के साथ जो जो रेशो बन जाएगी two is to one is to two. Sacrifice ratio बन गई एक्स एंड वाई की one is to one and gaining ratio of Z की बन गई two by ten. Next case करते हैं हम third, if X Y Z decide to share the future profit and loss equally. अब पहले रेशो क्या थी five is to three is to two, अब वो क्या करना चाहते हैं, इक्वली शेयर करना चाहते हैं। तो इस क्वेश्चन में हम क्या करेंगे, ओल्ड माइनस न्यू करके सैक्रिफाइस और गेनिंग रेशो निकालेंगे, क्योंकि हमें न्यू रेशो गिवन है, ओल्ड रेशो भी गिवन है, तो हमें न्यू रेशो कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं है, जैसे हमने पहले दो केसेस में कैलकुलेट की थी। तो एक्स का सेक्रीफाइस या गेनिंग रेशो निकालेंगे, कितना निकला, old share minus new share करके। ओल्ड है हमारे पास फाइव बाई टेन, माइनस करेंगे वन बाई थ्री, एलसीएम लेने के बाद जो हमारे पास आ गया fifteen minus ten divided by thirty, जो सेक्रीफाइस निकल के आया हमारे पास फाइव बाई थर्टी, क्योंकि ये पॉजिटिव फिगर आई है तो ये हमारा होगा सेक्रीफाइस। ऐसे ही हम y का कैलकुलेट कर लेते हैं। Y का शेयर हमारे पास थ्री बाई टेन, माइनस करेंगे वन बाई थ्री, तो निकल के आ गया nine minus ten by thirty. अब ठीक है, तो जे माइनस में आ जाएगा क्योंकि माइनस का टेन बड़ा है, तो वन बाई थर्टी हमारा माइनस में आ गया, नेगेटिव है तो मतलब y क्या कर रहा है, गेन कर रहा है। ऐसे ही हम z का कैलकुलेट कर लेते हैं। Z का हमारे पास आ गया two by ten minus one by three, J हमारा निकल के आ जाएगा six minus ten by thirty. अब जे भी माइनस में आ जाएगा क्योंकि टेन की फिगर माइनस में बड़ी है, तो माइनस फोर बाई थर्टी। अब माइनस में फिगर है फोर बाई थर्टी, तो जे भी क्या है, गेन है। ओके, एक्स हमारा सेक्रीफाइस कर रहा है पाँच का और वाई गेन कर रहा है वन का और जेड गेन कर रहा है फोर का। वाई एंड जेड की गेनिंग रेशो बन जाएगी वन इज टू फोर और एक्स की सेक्रीफाइसिंग रेशो है फाइव इज टू थर्टी या फिर वन बाय सिक्स। अब नेक्स्ट केस है हमारे पास, if Z acquire one fifth share of X and one six share of Y. जहां पर ध्यान से रीड आउट करें इसको, इसमें क्या लिखा हुआ है, one fifth share of X. पहले क्वेश्चन दोनों में ऑफ वर्ड कहीं पे यूज नहीं किया था। इसका मतलब क्या होता है, वन फिफ्थ शेयर एक्स का लेना है, एक्स के शेयर का वन फिफ्थ करना है हमने, ऐसे ही वाई के शेयर का वन सिक्स्थ करना है। ओके, ये हमें शेयर गिवन नहीं है, ये फ्रैक्शन गिवन है कि इतना पोर्शन ले लिया उसका। ये वन बाय फिफ्थ का मतलब क्या हुआ, twenty percent share of X का एक्वायर कर रहा है जेड। ओके, तो इसे हम कैलकुलेट कैसे करेंगे, सबसे पहले जेड जो एक्वायर कर रहा है वो शेयर कैलकुलेट करेंगे। उसका हम करते हैं एक्स का कैसे निकलेगा, old share multiply by acquire ratio. अब पहले क्या करते थे हम, अगर शेयर था, हिस्सा था, अगर बताया था ना, जैसे पहले केस में मैं बताया था शेयर फ्रॉम एक्स, तो वो हिस्सा ले रहा था एक्स में से, एक्स के शेयर में से। अब वो एक्स के शेयर का हिस्सा ले रहा है तो उसमें हम माइनस करते थे, इसमें हम मल्टीप्लाई करके पहले निकालेंगे कि कितना हिस्सा ले गया वो। ओके, तो एक्स का ओल्ड शेयर है हमारे पास five by ten multiply by one by five, जो निकल के हमारे पास आ गया वन बाय टेन। ओके, फाइव के साथ फाइव क्रॉस हो गया तो वन बाय टेन हमारा क्या आ गया, जो शेयर एक्स सेक्रीफाइस करेगा जेड को। सेम एक वाई की भी कैलकुलेट कर लेते हैं। वाई का हमारे पास है three by ten, multiply by करेंगे वन बाय सिक्स, तो जे हमारा निकल के आ गया वन बाय ट्वेंटी। ओके, अब जो, जो दोनों ने सेक्रीफाइस किया है ना, वो z का क्या हो जाएगा, एक्वायरिंग शेयर हो जाएगा। ठीक है, तो दोनों को हम ऐड कर देते हैं, टोटल जो शेयर एक्वायर किया है z ने वो निकल जाएगा। पहले हम ऐड क्या करेंगे, one by ten plus one by twenty, जो टोटल हमारे पास आ गया। अगर हम एलसीएम लेंगे थ्री बाय ट्वेंटी निकल के आ जाएगा। ओके, अब हम इन सभी का क्या करेंगे, न्यू रेशो को कैलकुलेट करेंगे। सेक्रीफाइसिंग का गेन हमने कैलकुलेट कर लिया है, तो अब न्यू रेशो कैलकुलेट करनी इजी है। अब एक्स का न्यू शेयर क्या बनेगा, old share minus sacrifice. Old share है एक्स का हमारे पास फाइव बाय टेन, उसमें से हम सब्ट्रैक्ट करेंगे वन बाय टेन, तो एक्स का शेयर हमारे पास आ गया four by ten. Okay, same भी हम कैलकुलेट कर लेंगे वाई का शेयर। वाई का हमारे पास है थ्री बाय टेन, उसमें से सब्ट्रैक्ट करेंगे वन बाय ट्वेंटी, उसने सेक्रीफाइस किया वन बाय ट्वेंटी, तो सेक्रीफाइस करने के बाद हमारे पास बैलेंस आ गया इसका एलसीएम लेने के बाद फाइव बाय ट्वेंटी, और वाई का शेयर आ जाएगा, हम इसमें ऐड कर देंगे ओल्ड शेयर में वाई के, क्योंकि ये गेन कर रहा है, तो Y का शेयर है टू बाई टेन, उसमें ऐड किया थ्री बाई ट्वेंटी, तो हमारा टोटल आ जाएगा एलसीएम लेने के बाद और कैलकुलेशन करने के बाद सेवन बाई ट्वेंटी। अब Y और Z का बेस सेम है, ट्वेंटी और ट्वेंटी है, लेकिन X का बेस हमारा क्या है, टेन है। तो X का बेस हम पहले इसको इक्वल करेंगे दोनों को मल्टीप्लाई बाय करके टू बाय टू से, ठीक है। मीन्स ऊपर वाली को भी मल्टीप्लाई करना है, नीचे वाली को भी मल्टीप्लाई करना है, दोनों फिगर को मल्टीप्लाई करना है। तो इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं टू बाय टू से, ओके। क्योंकि हमने बेस सेम करने हैं, टेन को ट्वेंटी बनाना है तो टेन को ट्वेंटी बनाना है तो मल्टीप्लाई टू से करना ही पड़ेगा। तो ऊपर भी फिर इक्वल अमाउंट अगर आप करोगे तो फिर फिगर जो रहेगी वो सेम रहेगी mathematically, okay. Four by ten multiply by two by two, ये हमारा आ गया एट बाय ट्वेंटी। तो न्यू प्रॉफिट शेयर रेशो आ गई एक्स वाई जेड की eight by twenty, five by twenty, seven by twenty, eight is to five is to seven. तो चलिए टॉपिक को स्टार्ट करते हैं हमारे accounting treatment of goodwill in the case of change in profit sharing ratio among the existing partner. अब इस टॉपिक में हम समझेंगे कि गुडविल का कैसे ट्रीटमेंट करेंगे इन केस जब प्रॉफिट शेयरिंग रेशो चेंज होती है जो पार्टनर है हमारे एग्जिस्टिंग उनके बीच में। जैसे मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में कैसे प्रॉफिट शेयरिंग रेशो चेंज करनी है, सेक्रीफाइस रेशो और गेनिंग रेशो कैसे कैसे कैलकुलेट करनी है वो सिखाया था। आप वो वीडियो भी चेक कर लीजिए, उससे आपको पता चल जाएगा। उस केस में आज हम समझने वाले हैं कैसे कैलकुलेट करेंगे गुडविल। अब जब हम एग्जिस्टिंग पार्टनर्स के बीच प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो को चेंज करते हैं ना, तो उसमें से कुछ पार्टनर गेन करते हैं और कुछ पार्टनर क्या करते हैं, सेक्रीफाइस करते हैं। तो अब जो गेनिंग पार्टनर है वो फ्यूचर में प्रॉफिट का क्या करेगा, ज़्यादा हिस्से का हकदार होगा ना वो। सपोज पहले वो थर्टी परसेंट का पार्टनर था, अब वो फिफ्टी परसेंट का पार्टनर हो गया, मीन्स उसको ट्वेंटी परसेंट हायर प्रॉफिट मिल रहा है। लेकिन जो बिजनेस प्रॉफिट अर्न कर रहा है इस साल में या फिर अगले साल में अर्न करेगा, उसके पीछे वो सभी पार्टनर्स की मेहनत है, क्योंकि जो भी कंपनी प्रॉफिट अर्न करती है उसके कुछ ना कुछ गुडविल होती है, इसलिए वो प्रॉफिट अर्न कर पाती है मार्केट से। ओके, अगर आपका प्रोडक्ट मार्केट में बिक रहा है उसका मतलब क्या है, आपकी गुडविल है, आपकी रेपुटेशन है in the eye of customer. जो बिजनेस प्रॉफिट अर्न कर रहा है इस साल में या फिर अगले साल में अर्न करेगा, उसके पीछे वो सभी पार्टनर्स की मेहनत है, क्योंकि जो भी कंपनी प्रॉफिट अर्न करती है उसके कुछ ना कुछ गुडविल होती है, इसलिए वो प्रॉफिट अर्न कर पाती है मार्केट से। ओके, अगर आपका प्रोडक्ट मार्केट में बिक रहा है उसका मतलब क्या है, आपकी गुडविल है, आपकी रेपुटेशन है in the eye of customer. अब वो रेपुटेशन बनाने के लिए सभी एग्जिस्टिंग पार्टनर में पूरा जोर लगाया होता है, ठीक है। तो जब वो सेक्रीफाइस करेंगे अपना share in case of change in profit sharing ratio, तो गेनिंग पार्टनर को उन सेक्रीफाइस पार्टनर को कंपनसेट करना पड़ेगा वो गुडविल का हिस्सा भी, वो कंपनसेट करेगा उनको गुडविल का शेयर जो उन्होंने मेहनत करके खड़ी की है मार्केट में, जिसकी बदौलत आज वो प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं और गेनिंग पार्टनर उसमें से शेयर भी ज़्यादा ले रहा है और सेक्रीफाइस पार्टनर शेयर कम ले रहे हैं। तो उस लॉस का कंपनसेशन करना पड़ेगा हमें गुडविल वैल्यूएट करके, उसका शेयर जितना गेनिंग और सेक्रीफाइसिंग है वो निकाल के उस चीज़ को हम कंपनसेट करेंगे। वो कंपनसेट करने का तरीका आगे हम समझेंगे और उसके बाद उसका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट भी समझेंगे। आपको बेसिक समझ लग गया क्यों करनी है कैलकुलेशन ऑफ गुडविल, ठीक है। इन शॉर्ट गुडविल का शेयर देकर हमने सेक्रीफाइसिंग पार्टनर को कंपनसेट करना है। ओके, अब वो कंपनसेट अमाउंट जो पेबल है उसकी कैलकुलेशन हमने कैसे करनी है, उसकी सिंपल सी कैलकुलेशन होगी, value of firm's goodwill multiply by share of profit gained. Okay, पहले हम कैलकुलेट करेंगे गुडविल, जो हमने सेकंड चैप्टर में समझा था कि गुडविल को कैलकुलेट कैसे करते हैं। ये सारी पार्टनरशिप आपस में लिंक्ड है। ओके, अब गुडविल कैलकुलेट करने के बाद क्या करेंगे, फर्म की गुडविल का जो गेनिंग पार्टनर है उस गेनिंग पार्टनर्स के जितना गेन उसने किया है उससे मल्टीप्लाई करेंगे तो टोटल हमारे पास वैल्यू निकल के आ जाएगी जो गेन हुई है। ओके, उस गेन्ड शेयर को हम डिवाइड कर देंगे सेक्रीफाइसिंग रेशियो में among the partners who sacrificed their profit share. अब हम करेंगे कि करना कैसे है। फॉर्मूला मैंने आप बता दिया है, अब वो फॉर्मूले को इम्प्लीमेंट करके भी देखेंगे विद वन इलस्ट्रेशन। इलस्ट्रेशन है हमारे पास, A and B are partner sharing profit in the ratio five is to four. They decide to share future profit in equal ratio. Goodwill of the firm is rupees fifty four thousand and बोला है हमें calculate the value of goodwill will be compensated by gaining partner to sacrificing partner. अब इस इलस्ट्रेशन में हमारे पास पहले तो गेनिंग और सेक्रीफाइसिंग शेयर निकालना पड़ेगा, उसके बाद हम वैल्यू निकालेंगे कंपनसेशन की जो देनी पड़ी पड़ेगी गेनिंग पार्टनर को सेक्रीफाइसिंग पार्टनर को।
सो चलिए सॉल्व करते हैं इलस्ट्रेशन को। सबसे पहले हम कैलकुलेट करेंगे सेक्रीफाइसिंग और गेनिंग शेयर दोनों ही पार्टनर्स का। तो सेक्रीफाइसिंग और गेनिंग शेयर का फार्मूला क्या होता है हमारे पास? Old share minus new share. अब पहले ए का कैलकुलेट करेंगे सेक्रीफाइसिंग और गेनिंग शेयर, इक्वल टू आ जाएगा five by nine minus one by two. Old ratio है फाइव बाय नाइन और न्यू रेशो है वन बाय टू। एलसीएम ले लिया, हमारे पास आ गया एटीन एलसीएम और मल्टीप्लाई किया फाइव को टू के साथ और नाइन को वन के साथ, फाइव टू आ गया हमारा टेन माइनस नाइन, तो निकल गया जी हमारा माइनस करने के बाद वन बाय एटीन। जे हमारा पॉजिटिव आया है, ओल्ड माइनस न्यू करने के बाद अगर पॉजिटिव फिगर आती है तो वो हमारा होता है सेक्रीफाइस, क्योंकि ओल्ड शेयर ज़्यादा है न्यू शेयर कम है। ओल्ड माइनस न्यू किया है ना, तो ओल्ड ज़्यादा है, पॉजिटिव आ रहा है, तो ओल्ड ज़्यादा था इसलिए वो सेक्रीफाइस कर रहा है। ओके, ऐसे ही बी का निकाल लेते हैं, four by nine minus one by two, LCM आ गया एटीन और फोर को टू से मल्टीप्लाई कर लिया एट माइनस वन को नाइन से नाइन, ये हमारा आ गया माइनस में वन बाय एटीन। अब माइनस में फिगर आई है तो बी क्या कर रहा है, गेन कर रहा है। अब हमारे पास गेनिंग और सेक्रीफाइस शेयर आ गया है, ए हमारा कर रहा है सेक्रीफाइस और बी हमारा कर रहा है गेन। तो गेनिंग पार्टनर सेक्रीफाइसिंग पार्टनर को अब कंपनसेट करेगा value of goodwill. Value of goodwill to be compensated to sacrificing partner का फॉर्मूला है हमारे पास firm goodwill multiply by share of profit gained by gaining partner. Value of goodwill हमारे पास इलस्ट्रेशन में गिवन है फिफ्टी फोर थाउजेंड और गेनिंग शेयर हमारे पास कितना है one by eighteen. So fifty four thousand multiply by one by eighteen, जो हमारा निकल के आ गया थ्री थाउजेंड। एटीन को हम सीधा ही डिवाइड कर देंगे फिफ्टी फोर से, तो थ्री बचा, तो zero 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 three thousand हमारा क्या आ गया कंपनसेशन का अमाउंट। तो हमारी इलस्ट्रेशन क्या होगी, सॉल्व हो चुकी है। सो, आपको अब अमाउंट तो कैलकुलेट करना आ गया कि कितना कंपनसेट देना है सेक्रीफाइसिंग पार्टनर को गेनिंग पार्टनर ने। अब हम इसका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट करेंगे कि इसको बुक्स में कैसे रिकॉर्ड करना है। ये कैलकुलेशन तो सारी आप कर लोगे, उसके बाद इसको बुक्स में भी तो रिकॉर्ड करोगे ना, तभी बुक्स में इसका इफेक्ट दिख पाएगा। तो अब हम समझते हैं accounting treatment of goodwill means journal entry to be recorded in the books. अब गुडविल का अकाउंटिंग ट्रीटमेंट हम दो तरीके से कर सकते हैं। एक तो गुडविल एडजस्ट कर सकते हैं through the partners capital account, और एक हम कर सकते हैं गुडविल रेज्ड और write off in the books. Goodwill books में रेज करेंगे, बाद, बाद में उसको राइट ऑफ कर देंगे। Okay, directly partners capital account to partners capital account हम एडजस्टमेंट नहीं करेंगे।
तो पहले केस में भी दो केस आ जाते हैं, एक तो कैपिटल फ्लक्चुएटिंग, एक कैपिटल फिक्स्ड। अब फ्लक्चुएटिंग कैपिटल और फिक्स्ड कैपिटल का मीनिंग हम ऑलरेडी समझा चुके हैं अपने इंट्रोडक्शन वीडियो में, जो फर्स्ट चैप्टर था पार्टनरशिप का, उसमें सभी कैपिटल का मीनिंग मैंने आपको समझाया है और interest on capital, interest on drawing, वो सब कुछ हमने समझाया, पूरे एट वीडियोस उस चैप्टर के बनाए हैं। आपको पहले ही आई बटन में उसका लिंक दिया हुआ है, तो चेक कीजिए, उससे आपको सब कुछ समझ लग जाएगा बहुत ही अच्छे तरीके से। अब in case of fluctuating capital हम क्या करेंगे, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट के थ्रू ही गुडविल को एडजस्ट कर देंगे। जैसे मैं यही इलस्ट्रेशन को कंटिन्यू करता हूं, सबसे पहले हम क्या करेंगे, जर्नल एंट्री रिकॉर्ड करनी है। उसमें क्या होगा, गेनिंग पार्टनर क्या कर रहा है, कंपनसेट कर रहा है। तो गेनिंग पार्टनर जब कंपनसेट कर रहा है उसका मीन क्या है, उसकी कैपिटल डिक्रीज होगी, जिसको कंपनसेशन मिल रहा है उसकी कैपिटल हम इंक्रीज कर देंगे। ओके, तो कैपिटल डिक्रीज होती है डेबिट होके और इंक्रीज होती है क्रेडिट होकर, according to modern rules of account. Journal entry क्या बन जाएगी, gaining partners capital account debit to sacrificing partners capital account. अब पहली इलस्ट्रेशन को कंटिन्यू करते हुए मैं जर्नल एंट्री को रिकॉर्ड करता हूं इसी केस में, तो हमारी जर्नल एंट्री क्या आएगी, B's capital account debit to A's capital account, और डेबिट कॉलम में अमाउंट आ जाएगा ए बीज कैपिटल अकाउंट के सामने कितना, थ्री थाउजेंड, और क्रेडिट कॉलम में आ जाएगा थ्री थाउजेंड। ओके, नरेशन लिख देते हैं छोटी सी, क्या लिखेंगे, being the adjustment made for goodwill on change in profit sharing ratio. समझ लग गया in the case of fluctuating capital. दूसरा है in the case of fixed capital. अब फिक्स्ड कैपिटल अकाउंट में हम क्या करते हैं, कैपिटल अकाउंट के बीच में से ट्रीटमेंट नहीं करते, हम एक और अकाउंट ओपन करते हैं जिसको बोलते हैं करंट अकाउंट। जब कैपिटल किसी भी पार्टनर की फिक्स होती है ना, किसी भी फर्म में पार्टनर्स की कैपिटल फिक्स होती है ना, तो कैपिटल अकाउंट के साथ साथ हम एक और अकाउंट ओपन करते हैं जिसको बोलते हैं करंट अकाउंट। उसमें सारा कुछ जो भी ये ट्रांजैक्शन वगैरह होती है उसमें ही करी जाती है। ओके, तो जर्नल एंट्री सेम ही है, लेकिन कैपिटल अकाउंट की प्लेस पे जहां पर आ जाएगा करंट अकाउंट। तो जर्नल एंट्री क्या बन जाएगी, gaining partners current account debit to sacrificing partners current account. तो हमारी जर्नल एंट्री क्या बन जाएगी, B's current account debit to A's current account. Amount आ जाएगा डेबिट कॉलम में भी थ्री थाउजेंड और क्रेडिट कॉलम में थ्री थाउजेंड, दोनों के कैपिटल करंट अकाउंट के सामने। अब जब बी केस आया हमारे पास जिसमें हम when goodwill is raised and write off, goodwill को पहले रेज कर लेते हैं, उसको बाद में राइट ऑफ कर देते हैं बुक्स में से। उस केस में हम जनरल एंट्री क्या रिकॉर्ड करते हैं, if Capital is fluctuating then कैसे रिकॉर्डिंग होगी? Goodwill account debit to partners capital account, means goodwill हमारा रेज हो गया, एसेट्स है, डेबिट होके एसेट क्रिएट होता है, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट को हमने इंक्रीज कर दिया क्योंकि उसको हम कर रहे हैं क्रेडिट। ओके, अब इस जर्नल एंट्री से हम क्या करेंगे, फुल अमाउंट ऑफ गुडविल, जितना गुडविल का अमाउंट है सारे का सारा हम पार्टनर्स, जितने पार्टनर्स हैं उनके बीच उनकी ओल्ड रेशो में डिवाइड करेंगे, न्यू में डिवाइड नहीं होगा, ओल्ड रेशो में डिवाइड करेंगे। ओके, और उसके बाद सेकंड ट्रांजैक्शन इसकी रिकॉर्ड करेंगे जर्नल एंट्री, उसमें क्या करेंगे, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट को डेबिट करेंगे और क्रेडिट कर देंगे टू गुडविल। गुडविल को राइट ऑफ कर दिया, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट करके उसमें से कैपिटल कम कर दी। ये हम करेंगे full amount in new ratio. पहले ओल्ड रेशो से हमने रेज की, न्यू रेशो से राइट ऑफ करेंगे, जो डिफरेंस होगा वो कैपिटल अकाउंट में ही रह जाएगा। ओके, अब बी केस का भी अकॉर्डिंग टू हमारी इलस्ट्रेशन इसको भी हम सॉल्व कर लेते हैं। सबसे पहले पहली एंट्री डालते हैं goodwill account debit to A's capital account to B's capital account. Goodwill का अमाउंट है हमारे पास 54,000, डेबिट कॉलम में लिख दो और इसको हम डिवाइड कर देंगे ओल्ड रेशो में। ओल्ड रेशो थी हमारे पास फाइव इज टू फोर की, तो 54,000 मल्टीप्लाई बाय 5 डिवाइडेड बाय 9 करने के बाद हमारे पास ए का जो शेयर आया गुडविल का वो आ गया 30,000 और बी का जो शेयर आया है वो आ गया, वो कितना आ जाएगा 54,000 मल्टीप्लाई बाय 4 डिवाइडेड बाय 9, वो आ जाएगा 24,000। ओके, और उसके बाद हम नरेशन लिख देते हैं, being the goodwill raised and credited to partners capital account in old profit sharing ratio. अब सेकंड जर्नल एंट्री रिकॉर्ड कर लेते हैं। सेकंड जर्नल एंट्री बन जाएगी मतलब according to illustration, A's capital account debit, B's capital account debit to goodwill. अब इक्वल शेयर में हम डिवाइड करेंगे, न्यू रेशो हमारी इक्वल है वन इज टू वन, तो ये आ गई वन बाय टू, तो 54,000 मल्टीप्लाई बाय वन बाय टू किया तो हमारे पास आ गया 27,000 ईच। तो ए के कैपिटल अकाउंट के सामने 27,000 लिख दो और बी के कैपिटल अकाउंट के सामने 27,000 लिख दो और गुडविल के सामने आ जाएगा टोटल अमाउंट 54,000। ओके, नरेशन आ जाएगी जहां पर हमारी being the goodwill debited to partners capital account in the new profit sharing ratio. तो ये भी हमारा जब फ्लक्चुएटिंग कैपिटल हो उसकी जनरल एंट्री है। अब इस केस में भी अगर जब आपकी फिक्स्ड कैपिटल हो तो क्या करोगे, तो सिंपल सी बात है, कैपिटल को रिप्लेस करना है करंट से। कैपिटल वर्ड को करंट वर्ड से आपने रिप्लेस कर देना है, जनरल एंट्री सेम ही रहेगी। ओके, देखिए आपको मैं रिप्लेस करके दिखाता हूँ अपनी इलस्ट्रेशन में। तो पहले एंट्री बन जाएगी हमारी goodwill account debit to A's current account to B's current account. Goodwill के सामने 54,000 आ गया, एज करंट अकाउंट के सामने ओल्ड रेशो में डिवाइड किया हमारे पास वो आ जाएगा 30,000 और बी के सामने क्रेडिट कॉलम में आ जाएगा 24,000। नेक्स्ट जनरल एंट्री हमारी बन जाएगी A's current account debit, B's current account debit to goodwill. A's के सामने आ जाएगा 54,000 मल्टीप्लाई बाय वन बाई टू 27,000 और बी के सामने भी 27,000 और गुडविल के सामने आ जाएगा 54,000। ठीक है, सारी जनरल एंट्री सेम रहेगी, नरेशन वगैरह सारा कुछ सेम रह जाएगा। जस्ट कैपिटल की प्लेस में करंट अकाउंट कर दो नरेशन में भी और जर्नल एंट्रीज में भी। ओके, ठीक है, इलस्ट्रेशन की हेल्प से आपको अच्छे तरीके से अकाउंटिंग ट्रीटमेंट भी समझ लग गया होगा और कैलकुलेशन भी समझ लग गई होगी गुडविल की। जो नेट इफेक्ट है वो ही रिकॉर्ड होगा, आप किसी भी तरीके से करो। अगर राइट ऑफ कर, कर, कर रेज करके राइट ऑफ करने का तरीका अडॉप्ट कर रहे हो, उससे भी आपका नेट इफेक्ट ही रिकॉर्ड होने वाला है बुक्स में। ठीक है, देखिए पार्टनर्स मैं आपको समझा भी देता हूँ कैसे, देखिए कैसे जो होने वाला रिकॉर्ड वो भी मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए पहली एंट्री में क्या हुआ, जो पार्टनर्स ए की कैपिटल क्रेडिट हुई है वो 30,000 से क्रेडिट हुई है, लेकिन जो डेबिट हुई है वो डेबिट हुई है 27,000 से, तो 3,000 उसकी बुक्स में ही रह गया ना, उसके कैपिटल अकाउंट में ही पड़ा है क्रेडिट में। ओके, वो नेट इफेक्ट में भी हमें ए की कैपिटल हमने क्रेडिट ही की थी। ठीक है, और बी के कैपिटल हमने क्रेडिट की थी 24,000 से, लेकिन डेबिट हुई है 27,000 से, तो डेबिट कितनी हुई 3,000। ओके, वो 3,000 ही हमने डेबिट की थी नेट इफेक्ट से। सो कोई भी चूज कर सकते हो, आंसर में कोई गलती नहीं होगी। आप बुक्स में गुडविल दिखाना चाहते हो कि नहीं चाहते हो, decision is yours, means partners का डिसीजन होता है, जो भी पार्टनर बुक्स मेंटेन करवा रहे हैं अपनी। ओके, अब गुडविल के केस में एक केस और आ सकता है जिसमें हमारे पास बुक्स में ऑलरेडी एग्जिस्टिंग गुडविल हो, उसका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट हम क्या करेंगे, जब बुक्स में ऑलरेडी गुडविल एग्जिस्ट हो और आप उसने उसको आपने रिटर्न ऑफ करना है, तो जब गुडविल को रिटर्न ऑफ करना है तो उसकी एक जर्नल एंट्री डल जाएगी, all partners capital account in the case of fluctuating capital slash current account in the case of fixed capital. Current और कैपिटल अकाउंट में से चूज कर लेना है जो भी केस आपको गिवन हो, टू द गुडविल.
to goodwill account. ठीक है, ये हमारी सिंपल सी जर्नल एंट्री बन जाएगी। और इसमें हम क्या करेंगे, जो भी एग्जिस्टिंग गुडविल है उसको ओल्ड रेशो में ही डिवाइड कर देंगे सारे पार्टनर्स के बीच में। ओके, और नरेशन इसकी सिंपल सी, already exist goodwill in the books of account are written off. In case of existing goodwill, अब दूसरी ऑप्शन हमारी होती है कि इस गुड एग्जिस्टिंग गुडविल को कैरी ऑन करना है in the books of account. अब गुडविल हमारा एसेट है, उसको नहीं छेड़ना, लेकिन जो एडजस्टमेंट है वो एडजस्टमेंट अब हम करेंगे पार्टनर्स के कैपिटल या फिर करंट अकाउंट में, in the case of fixed capital account. Okay, जितनी भी गुडविल हमारी एग्जिस्ट करती है बुक्स में, उसका हम गेनिंग जो शेयर है, जो गेन किया हुआ है, उससे मल्टीप्लाई करके एक्चुअल कंपनसेशन अमाउंट निकाल रहेंगे। उस कंपनसेशन अमाउंट की हम जनरल एंट्री रिकॉर्ड कर देंगे। ठीक है, जनरल एंट्री हमारी बन जाएगी gaining partners capital account debit to sacrificing partners capital account. जो अमाउंट सेक्रीफाइस किया है उसने गुडविल का, वो अमाउंट हम जनरल एंट्री डाल में जनरल एंट्री को रिकॉर्ड कर लेंगे। ओके, इस जनरल एंट्री से क्या होगा, गुडविल का शेयर जो आपस में एडजस्ट हो जाएगा पार्टनर्स के बीच, लेकिन गुडविल जो एसेट बुक्स में है वो ऐसे का ऐसे रहेगा, वो नहीं खत्म होगा। ओके, अब रिजर्व क्या होते हैं या कम्युलेटिव प्रॉफिट और लॉसेस क्या होते हैं, ये चीज़ें आप ऑलरेडी प्लस वन में समझ के आ चुके हो। अगर नहीं समझी तो मेरे प्लस वन के यूट्यूब के वीडियोस भी आप देख सकते हो। जस्ट लिखो, अ, रिजर्व एंड साथ में लिख दो tutorstips.com, आपको वो वीडियो निकल के आपके सामने आ जाएगा। इन शॉर्ट में मैं आपको मीनिंग समझा भी देता हूँ। कोई भी साल हो, किसी पर्टिकुलर ईयर में जो पार्टनर्स हैं वो डिसाइड करते हैं कि हमने इस साल में 1 लाख का मुनाफा कर लिया या 2 लाख का मुनाफा कर लिया है, तो जो भी हमने मुनाफा किया है उसमें से कुछ परसेंटेज निकाल के हम एज ए फ्यूचर लॉसेज अगर कोई होंगे या फिर हमें कोई ज़रूरत पड़ जाएगी उसके लिए हम एक रिजर्व क्रिएट कर लेते हैं। मीन्स प्रॉफिट का कुछ पोर्शन साइड में निकाल के रखना, फंड्स उसको बोलते हैं हम, उसे हम बोलते हैं रिजर्व। ओके, और जहाँ पर मैं आपको एक बात और बता देता हूँ, रिजर्व हम पर्टिकुलर चीज़ के लिए भी कर सकते हैं। जैसे हमने अगर कोई एसेट्स खरीदना है, उस पर्टिकुलर एसेट के लिए हम रिजर्व कर सकते हैं, अपने एम्प्लॉयज़ के लिए हम कुछ रिजर्व कर सकते हैं, या जर्नल रिजर्व कर सकते हैं। जर्नल मीन किसी भी चीज़ के लिए हम उस पैसे को यूटिलाइज कर सकेंगे इन फ्यूचर। जैसे वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व हो गया, ये एक पर्टिकुलर एग्जांपल है, एक जर्नल रिजर्व हो गया, एक हमारा हो गया इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएटिंग रिजर्व। ऐसे रिजर्व की एग्जांपल्स हैं हमारे पास। ओके।
आपके क्वेश्चन में मेनली जो तीन ज़्यादा रिजर्व यूज होने वाले हैं आपकी बुक में जो क्वेश्चंस आएंगे, general reserve, accumulated profit and loss account आ गया, और वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व आ जाएगा, जहाँ फिर आएगा इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व। मतलब इन्वेस्टमेंट क्या होते हैं, हमारा एसेट्स होता है, उसमें कोई फ्लक्चुएशन होती है ना, उसके लिए भी हमने एक रिजर्व बना के रख लिया पहले ही। अगर कोई हमें लॉस होगा तो हम उस रिजर्व में से उसको वेयर कर सकेंगे। अकमुलेटेड प्रॉफिट एंड लॉसेस मतलब अकमुलेट करना, इकट्ठा करना प्रॉफिट्स को या फिर लॉसेस को। कोई लॉस हमें हो रहा है उसे हम इकट्ठा करके अपनी बैलेंस शीट में शो कर रहे हैं, वो हमारे अकमुलेटेड लॉसेस होते हैं। ठीक है, अगर हमारा दो साल लगातार लॉस चलता रहा तो हम क्या करेंगे, वो कैपिटल में डालेंगे या फिर उसको अकमुलेट करके एक पी एंड एल में अपनी बैलेंस शीट में शो कर सकते हैं उसको। ठीक है, उन चीज़ों को कैसे डिस्ट्रीब्यूट करना है, उनका कैसे अकाउंटिंग ट्रीटमेंट करना है, वो बुक में से ख़त्म कैसे होंगे, राइट ऑफ कैसे होंगे, वो सभी चीज़ें आज हम स्टडी करने वाले हैं। आज का लेक्चर भी हमारा 90 टू 95 हमारा प्रैक्टिकली होने वाला है। इसमें हम इलस्ट्रेशन एक करेंगे, आपको पूरा पूरा टॉपिक समझा देंगे। ठीक है, प्रैक्टिकल है जी, पूरा प्रैक्टिकल। ओके, इसमें थ्योरेटिकल कुछ नहीं है, कुछ थोड़ी सी चीज़ें याद रखने वाली हैं, वो मैंने आपको समझा दी हैं, थोड़ी सी आगे आगे मैं समझाता जाऊँगा। सो टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स लेडी के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। अगर आपने हमारी पहली वीडियोस नहीं देखी तो हम मैं आपको फिर से बता देता हूं, तीन चैप्टर हम कवर कर चुके हैं पार्टनरशिप के, और पहले चैप्टर की वीडियो सारी की सारी यूट्यूब पर डाल दी है, I think वो एट्थ वीडियो होगी, और दूसरे चैप्टर की भी वीडियो डाल दी है, तीसरे चैप्टर की भी चार वीडियो डल चुकी हैं। मैं आई बटन में सभी वीडियो का लिंक दे दूंगा, आप वन बाय वन सभी वीडियो को चेक कर सकते हैं अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं इस वीडियो के जरिए। चलो मीनिंग तो आपको मैंने अभी क्लियर करवा दिया है ना, तो अब हम करते हैं अकाउंटिंग ट्रीटमेंट रिजर्व का और प्रॉफिट एंड लॉसेस जो अकमुलेट किए हुए हैं। इसका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट क्या करना है वो सिंपल सा होगा, उसकी जर्नल एंट्रीज मैं आपको समझा देता हूँ। दो तरीके की जर्नल एंट्रीज डल सकती है। एक तो हमारा क्या होगा, जो सारे रिजर्व्स है ना, रिजर्व ऑलवेज लाइबिलिटी साइड होते हैं, आपने देखा ही होगा। ठीक है, जब सोल प्रोप्राइटरशिप में आप बुक्स बनाते थे ना फाइनल्स अकाउंट्स, तो रिजर्व फंड्स हमारे लाइबिलिटी साइड डाले जाते थे। ठीक है, general reserve, capital reserve, any reserve जो भी आए वो सारे हम लाइबिलिटी साइड डालते थे। उसका मीन क्या हुआ, उनका क्या बैलेंस होगा, क्रेडिट बैलेंस। सो अब हम क्रेडिट बैलेंस को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे अमंग द पार्टनर्स, तो क्रेडिट को डेबिट कर देंगे। क्रेडिट को डेबिट किया तो जीरो हो गया, ठीक है, credit is equal to debit हो गया। जितना अमाउंट क्रेडिट का था उतना ही अमाउंट हमने डेबिट में डाल देना है और क्रेडिट कर देना है पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। चलो मैं आपको सीधी सीधी जनरल एंट्री बोल के भी समझा देता हूँ।
जब भी रिजर्व या फिर अकोमुलेटेड प्रॉफिट आपने ट्रांसफर करना है तो आप करोगे डेबिट रिजर्व्स को और अकोमुलेटेड प्रॉफिट्स को, और क्रेडिट करना है आपने partners capital account in fluctuating capital account, और पार्टनर्स करंट अकाउंट आ जाएगा अगर आपकी कैपिटल की नेचर फिक्स्ड है। ओके, अब डेबिट में मैंने आपको तीन चार रिजर्व बताए हैं, वो आपके तीनों चारों आ सकते हैं, जैसे general reserve debit, accumulated profit account debit, workman compensation reserve account debit, ठीक है, और आ सकता है हमारा इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएटिंग अकाउंट डेबिट, ठीक है, और क्रेडिट में आप क्या करना है, टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट या फिर पार्टनर्स करंट अकाउंट। ओके, अब हम जो फिगर डालेंगे, जो जनरल रिजर्व है उसकी तो आपको कोई एडजस्टमेंट दी नहीं होती वैसे, और अकोमुलेटेड प्रॉफिट की भी, वो तो जितना अमाउंट दिया होगा ना आपको वो सीधे सीधे आपने वो अमाउंट लिख के वो डिस्ट्रीब्यूट कर देना है अमंग द पार्टनर, ठीक है। लेकिन जो वर्कमैन कंपनसेशन फंड है या फिर रिजर्व है उसे आपने वो एडजस्ट करना है अमाउंट जो अगर कोई उसके अगेंस्ट कोई लाइबिलिटी रेज हुई हो। ओके, सपोज हमने वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व रखा था वन लाख का और हमें एक कंपनसेशन हमारे वर्कर्स ने क्लेम कर लिया हमसे फिफ्टी थाउजेंड का, तो वो लाइबिलिटी रेज होगी ना, वो फिफ्टी थाउजेंड हम सब्ट्रैक्ट करेंगे पहले वन लाख से, तो हमारा जो रिजर्व बचा एक्सेस, एक्सेस अमाउंट लाइबिलिटी के ओवर जो एक्सेस अमाउंट बचा उसे ही हम रिकॉर्ड करेंगे बुक्स में। वो कितना बच गया, फिफ्टी थाउजेंड। तो वर्कमैन कंपनसेशन अकाउंट जो हमारा रिजर्व का है उसके सामने डेबिट कॉलम में आप लिखोगे fifty thousand. Clear. Same way investment fluctuation reserve है, जो इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएटिंग रिजर्व अकाउंट है उसके सामने आप वो फिगर डालोगे जो भी आपका बच गया है, जैसे हमने कंपनसेशन में बचा डाला ना वैसे ही। मीन्स इन्वेस्टमेंट में अगर आपको कोई लॉस हो चुका है, सपोज आपकी इन्वेस्टमेंट जो बुक वैल्यू शो हो रही है, मीन्स आपके एसेट साइड इन्वेस्टमेंट जो शो हो रही है वो हो रही है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड की, लेकिन उसकी एट प्रेजेंट मार्केट वैल्यू है वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। तो जो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है वो आपका मार्केट वैल्यू से डिफरेंस आ गया ना, वो आपका लॉस हो चुका है, उसको आप इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएटिंग रिजर्व में से सब्ट्रैक्ट करोगे और ज-, अगर इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएटिंग रिजर्व का कोई बैलेंस बच जाता है तो उस बैलेंस को आप डालोगे जनरल एंट्री में, ठीक है, डेबिट कॉलम में डालना है डेबिट का।
सिंपल सी बात है, अगर कोई पर्टिकुलर रिजर्व है उसके अगेंस्ट अगर कोई लायबिलिटी जनरेट हो चुकी है, अभी बन रही है, रेज हो गई है, तो वो लायबिलिटी आपने पहले एडजस्ट करनी है। तब भी एडजस्ट करने के बाद अगर बैलेंस उस रिजर्व का बचता है तो वो ही पार्टनर्स को मिलेगा। ऐसा नहीं होगा कि लायबिलिटी आप छोड़ दोगे, जो भी फंड है वो सारे के सारा पार्टनर को दे दो, ऐसा नहीं चलेगा। अगर बिजनेस ने या फिर फर्म की कोई लायबिलिटी रेज हो चुकी है तो वो आपने रिजर्व उस लायबिलिटी के अगेंस्ट ही रखे हुए थे कि अगर फ्यूचर में हमारी कोई लायबिलिटी रेज होती है तो हम इन रिजर्व को यूज़ कर पाएंगे, ठीक है। वो लायबिलिटी को क्लियर करने के बाद अगर बैलेंस बचता है तो ये आप पार्टनर्स को देंगे, क्योंकि वो प्रॉफिट का हिस्सा है तो पार्टनर्स का उस पर हक बनता है। ओके, अब एक जनरल एंट्री और डल सकती है जो हमारे पास हो अगर कम्युलेटिव लॉसेज। अकम्युलेटिव लॉसेज दो प्रकार के हो सकते हैं, एक तो कम्युलेटिव लॉसेज ही हो गए, हमारे पिछले सालों के कोई लॉस है हमने कम्युलेट करके बैलेंस शीट में एसेट साइड शो कर दिए, मीन्स वो डेबिट बैलेंस होता है पी एंड एल का। जहाँ फिर हमारे होते हैं डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर्स। अब डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर वो होते हैं जो बहुत ही ह्यूज अमाउंट होता है एक्सपेंसेस का, ठीक है। वो एक अकाउंटिंग पीरियड में हमने खर्चा तो कर लिया, लेकिन वो इतने ज़्यादा हो जाता है खर्चा कि हम उसको एक साल के प्रॉफिट में से रियलाइज़ नहीं कर सकते, उसके अगेंस्ट उसको क्लेम नहीं कर सकते। हम क्या करते हैं, उसको राइट ऑफ करते हैं डे ईयर ऑन ईयर, हर साल में उसको हम राइट ऑफ करते रहेंगे, पाँच साल, चार साल, तीन साल, जितने साल भी हमने सोचा उस खर्चे का हम बेनिफिट उठाने वाले हैं, उस उस के अकॉर्डिंग ही हम उसको राइट ऑफ करते रहेंगे, ठीक है। सबसे बड़ी एग्जांपल क्या है, एडवर्टाइजमेंट। हमने अगर एडवर्टाइजमेंट पे कोई ह्यूज एक्सपेंडिचर कर दिया, सपोज हमने डील कर ली आईपीएल की किसी टीम के साथ, किंग्स इलेवन पंजाब के साथ हमारी डील हो गई कि आप हमारा लोगो लगाओगे अपनी टी शर्ट पे, कितने साल के लिए, पूरे चार साल के लिए। उस डील का अमाउंट बहुत ह्यूज था और उसका पीरियड भी कितना है, चार साल का। तो हम उस चार साल को डिवाइड करके ही पूरे एक एक साल में उस एक्सपेंस को डालेंगे। अगर सपोज वो चार करोड़ में डील फाइनल होती है तो हम चार साल में one crore, one crore, one crore, one crore each डालेंगे। ओके, अब ऐसे एक्सपेंडिचर जब change in profit sharing ratio में होती है तो प्रॉफिट पे तो असर डलेगा ना इन एक्सपेंडिचर का, फिर उसको भी हम क्या करते हैं, उसकी भी डिस्ट्रीब्यूशन कर देते हैं अमंग द पार्टनर्स. ओके।
तो जो प्रॉफिट एंड लॉस हमारा कमुलेट हुआ है लॉस, वो लॉस हमारा डेबिट बैलेंस होता है, ओके। और जो डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर भी है वो भी हमारा डेबिट बैलेंस होता है। तो डेबिट बैलेंस को हम क्रेडिट करके जीरो करेंगे और पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट को हम इससे क्या करेंगे, कम करेंगे। लॉस होने से कैपिटल कम होती है, तो कम कैसे होती है कैपिटल? डेबिट होने से। क्लियर? तो जर्नल एंट्री हमारी बन गई all the partners capital account debit to profit and loss account debit balance या फिर अकोमुलेटिव लॉस अकाउंट और to deferred revenue expenditure account, okay. और अगर हमारा फिक्स्ड कैपिटल अकाउंट है तो फिर क्या आ जाएगा, ऑल पार्टनर्स करंट अकाउंट। अब ये तो हमने समझ लिया ओवरऑल जैसे भी एक एंट्री डलनी है हमारी जो एडजस्टमेंट की कैसे करना है। लेकिन अब जो मैंने पहली जनरल एंट्री में आपको वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व बोला ना कि excess amount over the liability जो रिजर्व का बच जाता है उसको ही हमने बुक्स में रिकॉर्ड करना है या फिर उसको ही जनरल एंट्री में रिकॉर्ड करना है। लेकिन अब हम इसको केसेस के रूप में पूरी तरीके से समझेंगे कैसे उस अमाउंट को कैलकुलेट करेंगे। सो, सबसे पहले हम वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व की एडजस्टमेंट्स देख लेते हैं और उसके बाद इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व की भी देख लेंगे, ओके। अब वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व का मीनिंग तो मैंने आपको पहले बता दिया, मैं फिर एक बार रिपीट कर देता हूँ। वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व एस इसलिए रखा जाता है कि जब भी फर्म में कोई भी एम्प्लॉय फर्म का कोई कंपनसेशन मांगता है फर्म से कि ये आपने वजह से मेरा ये नुकसान हो चुका है तो आप मुझे इतना कंपनसेट करो, उसके लिए हम क्या करते हैं, रिजर्व निकाल कर रख लेते हैं, ओके। अब वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व को हम समझ लेंगे, इसके दो केसेस की बना के मैं आपको समझा देता हूँ। एक पहला केस हमारा बन जाएगा when claim against workman compensation reserve does not exist, means workman compensation reserve जो अमाउंट है उसके अगेंस्ट कोई क्लेम नहीं है अभी हमारे पास पेंडिंग जो हमने एडजस्ट करना है। और दूसरा केस बन जाएगा हमारे पास when claim for workman compensation is exist, means वो एग्जिस्ट कर रहा है, कोई क्लेम अमाउंट पेंडिंग पड़ा हुआ है, तब कैसे ट्रीटमेंट होगा, ओके। सो, पहले वाला ट्रीटमेंट तो बहुत ही सिंपल है, उसमें आपको कुछ नहीं करना है, जितने का अमाउंट है वो रिजर्व का जो भी टोटल बचा हुआ है वो सारे का सारा पार्टनर्स में आप डिस्ट्रीब्यूट कर दोगे। सिंपल सी जनरल एंट्री बन जाएगी। क्या जनरल एंट्री बन जाएगी? Workman compensation reserve account debit to all partners capital account. अगर फिक्स्ड कैपिटल नेचर में फिर क्या हो जाएगा, करंट अकाउंट, एग्जैक्टली, ठीक है। प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो जो भी उनकी है उसमें आप उसको डिस्ट्रीब्यूट कर दोगे जो ओल्ड वाली है, क्योंकि जो सारा मटेरियल जो है बैलेंस शीट में पड़ा हुआ है वो ओल्ड है, तो डिस्ट्रीब्यूट भी among the partner in old ratio होगा, न्यू रेशियो में नहीं करेंगे हम। ओके, ये तो हमारा केस सिंपल है। जो सेकंड केस है हमारा जिसमें क्लेम एग्जिस्ट करता है उसके आप अब तीन सब केसेस बन जाएंगे। सबसे पहले बन जाएगा इक्वल टू, मींस जितना कंपनसेशन क्लेम करना है वो इक्वल है रिजर्व के अमाउंट के साथ, और जहाँ फिर आ जाएगा less than, means claim amount less than है रिजर्व के अगेंस्ट, और जहाँ फिर आ जाएगा more than, means claim account amount जो है हमारा वो ज़्यादा है जितना हमारे पास रिजर्व पड़ा हुआ है। ओके, अगर तो इक्वल है, इक्वल मीन्स सपोज हमारे पास जो रिजर्व पड़े हुए हैं वो पड़ा हुआ है फिफ्टी थाउजेंड और उसके अगेंस्ट ही हमारे पास क्लेम भी अमाउंट खड़ा हुआ है फिफ्टी थाउजेंड का, तो वो तो सिंपल सी ट्रांजैक्शन आप एक जनरल एंट्री रिकॉर्ड करोगे छोटी सी, क्या जनरल एंट्री बन जाएगी, workman compensation reserve account debit to provision for workman compensation claim account. अब रिजर्व को आपने प्रोविज़न में कन्वर्ट कर देना है, जब भी वो हमसे क्लेम मांगेगा वो प्रोविज़न से हम करके उसको खचखच खत्म। क्रेडिट वाली फिगर चेंज हुई है ना, जहाँ पर क्रेडिट पहले तो अगर क्लेम नहीं था हमने किसको किया था, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट को। अब हम करेंगे provision for workman compensation claim account. ये तो हो गया इक्वल टू वाला केस। अब लेस देन वाले केस में क्या होगा, जिसमें हमारा रिजर्व का अमाउंट ज़्यादा है क्लेम के अमाउंट में अमाउंट से, तो हम जनरल एंट्री रिकॉर्ड करेंगे workman compensation reserve account debit to provision for workman compensation claim account, मतलब जितना क्लेम है उतनी प्रोविजन लग जाएगी और जो बाकी का बैलेंस बच जाएगा हमारा वो हम डाल देंगे पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, और फिक्स्ड कैपिटल हो अगर इन नेचर तो पार्टनर्स करंट अकाउंट में। ओके, बैलेंस जो बचा है वो भी ओल्ड प्रॉफिट शेयर रेशो में ही डिस्ट्रीब्यूट होगा। ये बात हमेशा ध्यान में रखना, जब भी आप जो चैप्टर अब कर रहे हो ना, आप कर रहे हो change in profit sharing ratio, profit sharing ratio change हो रही है मींस न्यू रेशो बन रही है। जो भी आपके पास बैलेंस शीट में है उसको आप डिस्ट्रीब्यूट करोगे पुरानी रेशो में, जो नई चीज़ आएगी वो नई रेशो में होगी। पुरानी चीज़ करनी है तो पुरानी रेशो में, नई चीज़ करनी है तो नई रेशो में। ओके, अब लास्ट केस आ गया हमारे पास मोर देन, मींस क्लेम का अमाउंट ज़्यादा है हमारे रिजर्व से, तो फिर क्या करेंगे हम, फिर हम पार्टनर से ही लेंगे ना पैसा वापस, अभी और दो भाई, क्लेम मांग रहा है बंदा हमारा, तो आप पहले वो पैसे लो, रिजर्व वो भूल जाओ, रिजर्व तो आपका जाना ही है, और पैसे लाओ। उस केस में जनरल एंट्री रिकॉर्ड हो जाएगी हमारी workman compensation reserve account debit Revaluation account debit to provision for workman compensation claim account. अब क्या हुआ, जितने पैसे तो रिजर्व में पड़े थे वो हमने रिजर्व से ले लिए, और जितने पैसे कम थे वो हम रीवैल्यूएशन से डाल के वो पार्टनर की कैपिटल से लेंगे। ठीक है, जो भी प्रॉफिट का डिस्ट्रीब्यूशन निकलेगा ना, रीवैल्यूएशन अकाउंट आपको अभी समझ नहीं आएगा वर्ड, लेकिन आप बहुत ही अच्छे तरीके से समझ जाओगे। नेक्स्ट वीडियो मैं इस पे ही बनाने वाला हूँ रीवैल्यूएशन अकाउंट पे, कैसे रीवैल्यूएशन अकाउंट बनता है और क्या-क्या हम उसमें डालेंगे। ओके, तो रीवैल्यूएशन का नेट इफेक्ट जो निकलता है ना वो जाता है पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट को। तो यहाँ क्या हुआ, पार्टनर्स की कैपिटल ही हम एक हिसाब से डेबिट कर रहे हैं। ओके, ये क्या हो गया हमारा वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व का टॉपिक जहाँ पर ख़त्म। अब हम बहुत ही अच्छे तरीके से एक इलस्ट्रेशन करेंगे और आपको चुटकी से सारा कुछ समझ लग जाएगा, पूरे का पूरा टॉपिक कैसे कैसे एडजस्टमेंट करनी है। और जब आपके पास पूरा लॉन्ग क्वेश्चन आएगा आप उसमें इसकी कैलकुलेशन बहुत अच्छे तरीके से कर लोगे। ये करते हैं इलस्ट्रेशन, हम एक TS Grewal की बुक में से उठा लेते हैं एक। A B C sharing profit and losses in the ratio four is to three is to two, decide to share the future profit and losses in the ratio of two is to three is to four with effect from 1 April 2019. An extract of their balance sheet as on 31st March 2019 is liabilities हमारे पास दी हुई हैं, एसेट में आपके पास कुछ नहीं दिया क्योंकि हमें लाइबिलिटी से मतलब है। आप यहाँ पर समझने क्या वाले वो वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व का ट्रीटमेंट। तो लाइबिलिटी साइड हमें दिया हुआ है वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व कितना, 90,000। नीचे हमारे पास 6 केसेस दिए हुए हैं, टोटल 6 केसेस हैं हमारे पास। तो उसमें क्या लिखा हुआ है, show the accounting treatment under the following alternative cases. तो वन बाय वन सभी केसेस को हम अंडरस्टैंड कर लेते हैं और आपका पूरा टॉपिक कवर हो जाएगा इन 6 केसेस के साथ। नंबर 1 के साथ स्टार्ट करते हैं। हमारे पास लिखा हुआ है जहां पर if no information as to claim is given, कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं दी हमारे पास कि क्लेम है कि नहीं है, होने वाला है कि होगा या हुआ था या कुछ भी नहीं बोला, तो क्या करना है। अगर क्वेश्चन साइलेंट है क्लेम के बारे में, आपको कुछ भी नहीं बोला कि क्लेम है पेंडिंग या नहीं, तो एज यूजुअल आप क्या अज्यूम करोगे, सिंपल सी बात, कोई क्लेम नहीं है, zero amount of claim. So simple सी एंट्री डाल दोगे, कोई क्लेम नहीं है। मैं कौन सी एंट्री बताई थी मैंने आपको, ये देखिए पीछे, workman compensation reserve account debit to all partners capital account.
जर्नल के फॉर्मेट में लिख देते हैं। फर्स्ट अप्रैल 2019 को विद इफेक्ट फ्रॉम उसने डेट लिखी है, वो डेट डाल लो। और केस नंबर वन हमारे पास आ गया, workman compensation reserve account debit to A's capital account, to B's capital account, to C's capital account. अब कितना है हमारे पास वर्कमैन कंपनसेशन? नाइन्टी थाउजेंड। तो डेबिट में तो वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व अकाउंट के सामने आ जाएगा नाइन्टी थाउजेंड। ए बी सी की हम रेशो में नाइन्टी थाउजेंड को डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। अब पहले हमारे पास है ए की ओल्ड रेशो कितनी दी हुई है, फोर। फोर प्लस थ्री प्लस टू कितना बन गया हमारे पास, नाइन। ओके, फोर अपॉन नाइन हमारा शेयर किसका निकला, ए का। तो हम ninety thousand multiply by four divided by nine करेंगे तो नाइन को नाइन से कट गया, तो जब टेन थाउजेंड बचा तो टेन थाउजेंड मल्टीप्लाई बाय फोर हमारा निकल गया क्या फोर्टी थाउजेंड। सेम वे हम बी का कर लेते हैं, बी का भी ऐसे हो जाएगा ninety thousand multiply by three by nine, nine से नाइन कट गया और टेन थाउजेंड मल्टीप्लाई बाय कितना हो गया थ्री, तो हमारे पास आ गया थर्टी थाउजेंड। सेम ही तरीके से हम सी का भी शेयर निकाल लेंगे, ninety thousand multiply by old ratio of C, C the old ratio हमारे पास क्या है टू बाय नाइन, तो टू डिवाइडेड बाय नाइन, नाइन से नाइन कट गया तो टेन थाउजेंड बचा, टेन थाउजेंड मल्टीप्लाई बाय टू निकल गया क्या ट्वेंटी थाउजेंड। ओके, सो नरेशन लिख देंगे हम छोटी सी, being the transfer of workman compensation reserve to partners capital account in their old profit sharing ratio. समझ लग गई, कोई दिक्कत तो नहीं आई ना? बहुत इजी से समझ लग गया होगा। ये हमारा इजी सा पार्ट था, कोई क्लेम ही नहीं एग्जिस्ट करता, जितना वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व था उसको हमने ओल्ड रेशो में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया among the all partners. Second case है हमारे पास if there is no claim. अब इसमें बोल ही दिया उसने, मतलब क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि क्लेम है ही नहीं, उसमें तो आपने एज्यूम किया क्लेम है नहीं, इसमें उसने लिख के बता दिया क्लेम है नहीं, तो सिंपल सी बात है जनरल एंट्री तो सेम ही रहेगी ना। उसमें हमने मान लिया क्लेम नहीं है, इसमें उसने बता दिया भी क्लेम नहीं है, तो जनरल एंट्री क्या होगी, सेम होगी, डिटो की ditto general entry second case में भी वैसे ही डल जाएगी। ओके, थर्ड केस है हमारे पास if a claim on account of workman compensation is estimated at forty five thousand. Claim का अमाउंट दिया हुआ है हमारे पास कितना, फोर्टी फाइव थाउजेंड, हमारा रिजर्व कितना है नाइन्टी थाउजेंड। सो केस कौन सा आ गया, लेस देन वाला, मीन्स हमारा क्लेम अमाउंट कम है हमारे रिजर्व से। इसकी जनरल एंट्री क्या बन जाएगी केस नंबर थ्री की, workman compensation reserve account debit to provision for workman compensation claim account To A's capital, to B's capital, to C's capital. Claim हमारे पास जितना है 45,000 का, उसको क्रेडिट कॉलम में लिखो प्रोविजन के सामने 45,000, और रिजर्व हमारे पास कितना है 90,000 का, उसको डेबिट कॉलम में लिख देते हैं 90,000। 90,000 माइनस 45,000 तो हमारे पास बैलेंस कितना बच गया 45,000। ओके, इस 45,000 को हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे ओल्ड रेशो में among the all three partners. 45,000 multiply by 4 divided by 9, जो हमारा कटिंग करने के बाद कैलकुलेट करने के बाद आ गया कितना 20,000। सेम ही वे हम बी का निकाल लेंगे, बी का कैलकुलेट करने के बाद हमारा आ गया 15,000 और सी का कैलकुलेट करने के बाद आ गया 10,000। और नरेशन हम लिख देंगे इसकी, being the transfer of surplus workman compensation reserve to all partners capital account in their old profit sharing ratio. तो नेक्स्ट केस है हमारे पास fourth, if a claim on account of workman compensation is estimated of 99,000। Case में क्या हो गया, अब 99,000 90,000 से ज़्यादा हो गया, ये मोर देन वाला केस हमारे पास आ चुका है। कितना ज़्यादा हो गया 9,000, तो 9,000 हम किस में डाल देंगे रीवैल्यूएशन अकाउंट में सिंपली। ओके, तो इसकी जनरल एंट्री हमारे पास बन जाएगी workman compensation reserve account debit, revaluation account debit to provision for workman compensation claim account. Workman compensation reserve account के सामने डेबिट कॉलम में आएगा 90,000 और रीवैल्यूएशन अकाउंट के सामने आ जाएगा एक्सेस अमाउंट, वो कितना है 9,000, और प्रोविजन फॉर क्लेम के सामने हमारे पास आ जाएगा 99,000। अब नरेशन लिख देंगे इसकी छोटी सी, being the provisions created and shortfall charge to revaluation account. Question में तो आप पूरे का पूरा रीवैल्यूएशन अकाउंट बनाओगे, उसका प्रॉफिट एंड लॉस निकालोगे, तो जो प्रॉफिट लॉस आएगा उसको डिस्ट्रीब्यूट करोगे। लेकिन वर्कमैन कंपनसेशन क्लेम जो आ जाता है हमारे पास, उसमें हम क्या कर देते हैं, रीवैल्यूएशन का भी ट्रीटमेंट करके दिखाई देते हैं। मीन्स अब ये लॉस हो गया हमारा रीवैल्यूएशन में, ठीक है, डेबिट है ना, तो क्या करेंगे हम ऑल पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट को डेबिट कर देंगे और रीवैल्यूएशन अकाउंट को क्रेडिट कर देंगे। हमारा रीवैल्यूएशन भी निल हो चुका है। ओके, सो लिखिए सेकंड एंट्री हमारी बन जाएगी A's capital account debit, B's capital account debit, C's capital account debit to revaluation account. अब फिगर है 9000, तो ए के सामने डेबिट कॉलम में आ जाएगा 4000, मींस 9000 मल्टीप्लाई बाय 4 डिवाइडेड बाय 9, 9 से 9 कट गया, 1000 बचा और 4 गुना 1000 के तो हमारे पास 4000 आ गया, ठीक है। सेम वे में हम बी सी का निकालेंगे, बी का आ जाएगा 3000 और सी का आ जाएगा 2000। अरे रीवैल्यूएशन अकाउंट के सामने हमारे पास कितना आ गया 9000। ये हमारा लॉस डिस्ट्रीब्यूट हो चुका है। Being the transfer of loss on revaluation to partners capital account in their old profit sharing ratio.
और नेक्स्ट केस है हमारे पास case number fifth, if the claim on account of workman compensation is estimated to 90,000। अब वर्कमैन कंपनसेशन क्लेम हमारे एस्टिमेट किया तो वो 90,000 निकला, मीन ये केस आ गया हमारे पास इक्वल टू का। तो इक्वल टू की जनरल एंट्री तो बहुत ईजी है। केस नंबर 5 की जनरल एंट्री हम बना देंगे workman compensation reserve account debit to provision for workman compensation claim account. अब वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व अकाउंट के सामने डेबिट कॉलम में जाएगा 90,000 और क्लेम अकाउंट के सामने आ जाएगा क्रेडिट कॉलम में 90,000। ये हमारी जनरल एंट्री बन गई सिंपल सी, ठीक है। ये केस हमारा खत्म। और इसकी नरेशन क्या लिख देंगे, being the provision made for estimated workman compensation claim account. और नेक्स्ट और लास्ट केस है हमारे पास case number 6, if a claim on account of workman compensation is determined at 36,000। जहां पर डिटरमिन लिखा हुआ है, डिटरमिन मीन डिटरमिन्ड, वो पता है हमें अमाउंट के इतना ही क्लेम है, कितना, 36,000 का। क्लेम डिटरमिन्ड कर दिया, पहले ही बता दिया, एस्टिमेट नहीं लगाया, मीन्स वो कन्फर्म अमाउंट है 36,000 का। उस केस में हम प्रोविज़न नहीं रखेंगे, क्लेम की क्या करेंगे, प्रोविज़न नहीं रखेंगे, क्योंकि हमें क्लेम मिलेगा वो हम क्लेम अकाउंट में डाल के उसको ख़त्म कर देंगे। ओके, सो लास्ट केस में फिर हमारे पास जनरल एंट्री बन जाएगी workman compensation reserve account debit to workman compensation claim account, जहां पर क्या आ गया, वर्कमैन कंपनसेशन क्लेम अकाउंट, खत्म कर दिया। ओके, कितना है, 36,000, और जो बैलेंस एक्सेस बचा उसको हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे among the all partners. So लिख दीजिए to A's capital account, to B's capital account, to C's capital account. Account के सामने तो हमारे पास आ गया 90,000 और क्लेम अकाउंट के सामने आ गया 36,000, जितना अमाउंट डिटरमिन किया है। और ए बी सी के सामने हमारे पास जो बैलेंस बचा है वो हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे 54,000 का। सो 54,000 मल्टीप्लाई बाय 4 डिवाइडेड बाय 9 किया तो हमारे पास आ गया, तो अब हम 9 को 54 से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा six, six thousand multiply by 4, ये आ गया हमारे पास 24,000। सो ए का निकल गया 24,000, सेम वे में बी का निकल जाएगा 18,000 और सी का निकल जाएगा 12,000। ओके, चलो हम लिख देंगे इसकी।
के लिए हम क्या मेंटेन कर लेते हैं, investment fluctuation reserve. Okay, means in short simple सी बात है, इन्वेस्टमेंट हम करते हैं जब उसमें अगर कोई फ्लक्चुएशन होती है उसको कवर करने के लिए हम जो रिजर्व क्रिएट करते हैं ना, उस रिजर्व को हम बोलते हैं investment fluctuation reserve. So topic को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स और के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। अब हम इसका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट कवर कर लेते हैं। अकाउंटिंग ट्रीटमेंट में इसके भी तीन केस हो जाएंगे हमारे पास। पहला केस बनेगा when book value and market value of investment are same, कोई भी डिफरेंस नहीं है, सेम ही बुक वैल्यू है, सेम ही मार्केट वैल्यू है। ओके, दूसरा केस हमारा बन जाएगा when market value of investment is less than the book value, means books में हमारे पास जो इन्वेस्टमेंट शो हो रही है वो ज़्यादा है, सपोज वन लाख है, लेकिन जो उसकी मार्केट वैल्यू है अभी नाइन्टी थाउजेंड रह गई। ठीक है, वो केस हो गया हमारा दूसरा। और तीसरा केस है हमारे पास when there is an increase in the market value of investment, जहाँ क्या हो गया कि हमारे पास बुक वैल्यू एक लाख है लेकिन मार्केट वैल्यू उसकी वन लाख टेन थाउजेंड हो गई है, मीन्स इंक्रीज आ गया है मार्केट वैल्यू में, जितनी की हमने इन्वेस्टमेंट की थी उससे ज़्यादा हमारे पास पैसे अब बन चुके हैं उस इन्वेस्टमेंट के। ओके, पहले केस में हम क्या करेंगे, अब देखो जो हमारी मार्केट वैल्यू है सेम है बुक वैल्यू में, तो डिफरेंस तो कोई नहीं आया, मीन्स हमें लॉस जीरो हुआ, कोई लॉस नहीं हुआ ना हमें। अगर हमें कोई लॉस नहीं हुआ तो हमने फ्लक्चुएशन फंड में से कोई भी उसका जो है ट्रीटमेंट नहीं करना, कोई भी सब्ट्रैक्ट वगैरह नहीं करना। सो, जितने का जितना भी हमारा इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व है वो सारे का सारा पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में चले जाएगा या फिर करंट अकाउंट में। ठीक है, सो, इस केस में जनरल एंट्री हमारी क्या बन जाएगी, जनरल एंट्री हमारी बन जाएगी investment fluctuation reserve account debit to All partners capital account, fixed होगी कैपिटल तो all partners current account. Old ratio में डिस्ट्रीब्यूट होगा, मैंने जैसे पहले भी आपको बता दिया है, वर्कमैन कंपनसेशन में भी और, और प्रॉफिट लॉस में भी, ये सारे के सारे जब हम change in profit share ratio करते हैं, जो भी पुराना हमारा बैलेंस शीट में एसेट्स बचा पड़ा हुआ है जहाँ पर कोई लाइबिलिटी है, उसको अगर डिस्ट्रीब्यूट कर, करना है अमंग द पार्टनर तो वो ओल्ड रेशियो में ही होगा। नेक्स्ट है हमारे पास when market value of investment is less than the book value. अब मार्केट वैल्यू क्या है हमारे पास, कम है बुक वैल्यू से। इसके भी तीन केस बन जाएंगे हमारे पास, एक नहीं बनेगा, तीन केस बन जाएंगे। वो कैसे? पहला केस हमारा बन जाएगा fall in value is less than the investment fluctuation reserve. Means जितना हमने रिजर्व रखा हुआ था फ्लक्चुएशन का, मींस भी इतनी फ्लक्चुएशन आ सकती है, उससे कम में हो, उस, उससे कम डिफरेंस आया हो, means book value minus market value जो भी अमाउंट आया वो फ्लक्चुएशन रिजर्व से कम हो, एक केस ये बन गया। और दूसरे केस में होगा इक्वल टू, मींस जो भी book value minus market value करके हमारे पास कोई डिफरेंस आया, मींस इतने का लॉस आया, उस लॉस के इक्वल टू ही हमारे पास रिजर्व है। ओके, एंड तीसरा केस हमारा बन जाएगा fall in value of investment is more than investment fluctuation reserve. Means market value और बुक वैल्यू का डिफरेंस जो आया, जो भी हमने लॉस हुआ, वो लॉस का अमाउंट अगर फ्लक्चुएशन रिजर्व से ज़्यादा है तो उसका ट्रीटमेंट भी अलग होगा। ये तीन केस बन गए, तीनों का ट्रीटमेंट समझते हैं वन बाय वन। पहला तो सिंपल आ गया, जो फ्लक्चुएशन रिजर्व हमने सोचा था कि सपोज वन लाख की इन्वेस्टमेंट है हमारी, हमने उसका प्रॉफिट से शेयर निकाल के रखते रखते हमारे पास ट्वेंटी थाउजेंड का क्या आ गया, फ्लक्चुएशन रिजर्व आ गया। हमने इतना सोच लिया कि बीस हज़ार भाई फ्लक्चुएशन हो जानी है और बीस हज़ार का हमें लॉस इस इन्वेस्टमेंट से होने वाला है, हमने ये सोच के रखा था। लेकिन हमें लॉस हुआ ओनली एंड ओनली टेन थाउजेंड का, तो दस हज़ार का तो हमारा फ़ायदा ही हुआ ना। वो प्रॉफिट का जो हिस्सा निकाल के रखा हुआ है उस प्रॉफिट का हकदार कौन हुआ, ऑल पार्टनर्स। ओके, तो इस केस में जो जर्नल एंट्री बनेगी वो हमारी जर्नल एंट्री बन जाएगी investment fluctuation reserve account debit, liability side होता है, क्रेडिट होता है ना, इसको डेबिट करना है। ओके, टू इन्वेस्टमेंट अकाउंट, जितना पैसा इन्वेस्टमेंट अकाउंट में गया वो वाला, और टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट या फिर पार्टनर्स करंट अकाउंट। अब फ्लक्चुएशन जो रिजर्व अकाउंट है डेबिट हुआ, उसमें तो फुल वैल्यू आ जाएगी जितने का रिजर्व हमने मेंटेन किया। जैसे मैंने एग्जांपल में आपको बताया कितना, ट्वेंटी थाउजेंड, सो ट्वेंटी थाउजेंड आ जाएगा अमाउंट। ओके, और इन्वेस्टमेंट में जाएगा जितना डिफरेंस आया था, book value minus market value करने के बाद जो डिफरेंस आया वो कितना था, टेन थाउजेंड। तो जहां पर आ गया टेन थाउजेंड और जो बाकी का टेन थाउजेंड बचा है वो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट या फिर पार्टनर्स करंट अकाउंट को देना है in old profit sharing ratio, old profit sharing ratio. Okay, next case हमारे पास आ जाएगा fall in value of investment is equal to the investment fluctuation reserve. जितने का रिजर्व है उतना ही डिक्रीज आ गया। जैसे मैं अपनी लास्ट एग्जांपल को कंटिन्यू करता हूँ, एक लाख की इन्वेस्टमेंट थी, ट्वेंटी थाउजेंड का हमारे पास था फ्लक्चुएशन रिजर्व, और अब जो एक लाख की इन्वेस्टमेंट है उसकी मार्केट वैल्यू पिछले क्वेश्चन में, अ, केस में हमने रखी थी नाइन्टी थाउजेंड। अब इस केस में हम रख लेंगे उसकी मार्केट वैल्यू कितनी, एटी थाउजेंड। तो मार्केट वैल्यू बुक वैल्यू से हम जब सब्ट्रैक्ट करेंगे वन लाख माइनस एटी थाउजेंड, तो हमारे पास कितना लॉस आया, ट्वेंटी थाउजेंड की फ्लक्चुएशन आ गई। तो रिजर्व कितना है, ट्वेंटी थाउजेंड का, तो इक्वल अमाउंट हो गया ना दोनों के दोनों। ओके, कोई कंफ्यूजन? इस केस में सिंपल एंट्री डलेगी, दो अकाउंट आएंगे हमारे पास। पहला अकाउंट बन जाएगा इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व अकाउंट जिसको हम करेंगे डेबिट, और दूसरा आ जाएगा इन्वेस्टमेंट अकाउंट जिसको हम करेंगे क्रेडिट। ओके, सो लिखिए journal entry, investment fluctuation reserve account debit to investment account. पूरे का पूरा अमाउंट इन्वेस्टमेंट अकाउंट को चले जाना है, कितना, twenty thousand, twenty thousand each. Clear? Next case है हमारे पास fall in value of investment is more than investment fluctuation reserve. More than मतलब जितना हमारे पास रिजर्व है उससे भी ज़्यादा हमें लॉस हो चुका है। इस केस में मैं लास्ट एग्जांपल को कंटिन्यू करता हूँ। ट्वेंटी थाउजेंड का हमारे पास रिजर्व था, वन लाख की इन्वेस्टमेंट थी, लेकिन अब जो इन्वेस्टमेंट की मार्केट वैल्यू है वो रह गई only and only seventy thousand. So book value minus करेंगे मार्केट वैल्यू, तो हमारे पास कितना आ गया, वन लाख माइनस सेवेंटी थाउजेंड, तो ये बचा हमारे पास थर्टी थाउजेंड। थर्टी थाउजेंड का हमारे पास लॉस है और रिजर्व है ओनली एंड ओनली ट्वेंटी थाउजेंड का, तो रिजर्व से ज़्यादा हमारा लॉस हो चुका है। इस केस में हम जनरल एंट्री क्या करेंगे, हम डेबिट करेंगे दो अकाउंट को, किस किस को, पहले करेंगे इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व को डेबिट, कितना है वो ट्वेंटी थाउजेंड का ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है। दूसरा अकाउंट हम करेंगे रीवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट, और टू कर देंगे इन्वेस्टमेंट अकाउंट। दो अकाउंट डेबिट हो गए, एक हमारा हो गया क्रेडिट। इन्वेस्टमेंट में टोटल लॉस आ गया थर्टी थाउजेंड का और ट्वेंटी थाउजेंड ऊपर है तो डिफरेंस कितना आ गया टेन थाउजेंड का। टेन थाउजेंड कहाँ से लेंगे हम, रीवैल्यूएशन अकाउंट से, और रीवैल्यूएशन का जो प्रॉफिट और लॉस निकलेगा वो कहाँ जाएगा, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में, जो हम नेक्स्ट वीडियो में समझने वाले हैं कैसे निकालना है। ओके।
रीवैल्यूएशन अकाउंट का जो प्रॉफिट और लॉस आता है उसकी जनरल एंट्री क्या बनती है? अगर लॉस है तो लॉस की बन जाएगी पार्टनर्स कैपिटल और current account debit to revaluation account. In old profit sharing ratio हम इसको डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। ओके, लास्ट केस है हमारे पास when there is an increase in market value of investment. अब जो भी इन्वेस्टमेंट है उसकी मार्केट वैल्यू ही इंक्रीज हो चुकी है, उस केस में क्या होगा, रिजर्व तो यूज होने वाला नहीं है, तो रिजर्व तो सारे का सारा ही हम पार्टनर्स को दे देंगे और जो मार्केट वैल्यू इंक्रीज हुई है वो तो कहाँ जाएगी, रीवैल्यूएशन अकाउंट में। ओके, तो इस केस में दो एंट्री डलेगी। पहली तो ट्रांजैक्शन ये रिकॉर्ड हो जाएगी, जितना का इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व है हमारे पास वो सारे का सारा हम पार्टनर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। क्या, क्या जनरल एंट्री बन जाएगी, investment fluctuation reserve account debit to all partners capital account या फिर all partners current account. In old profit sharing ratio हम इसको क्या करेंगे, डिस्ट्रीब्यूट सारे का सारा रिजर्व, क्योंकि रिजर्व हमें लॉस ही नहीं हुआ तो रिजर्व क्या हो गया, सारा ही पार्टनर्स का हो गया। Okay, next general entry record होगी हमारी investment account debit to revaluation account. जितनी की इन्वेस्टमेंट हमारी इंक्रीज हो चुकी है वो हम इन्वेस्टमेंट बुक्स में ले आएंगे, ठीक है, डेबिट हो गया बुक्स में आएगी ना वो, सो इंक्रीज कर दी इन्वेस्टमेंट कितनी, जितनी भी इंक्रीज हुई। Okay, to revaluation account, revaluation को क्रेडिट कर देंगे और ये सारे का सारा जो भी मार्केट वैल्यू आई हमारी वो ही जहाँ पर डलेगी, मीन जैसे market value minus book value. Okay, जो डिफरेंस आया पॉजिटिव आएगा वो ही डिफरेंस यहाँ पर आएगा, और जो रीवैल्यूएशन अकाउंट है वो ऑटोमेटिकली प्रॉफिट और लॉस जो उसका डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा अमंग द पार्टनर्स, मीन्स जितनी भी वैल्यू इंक्रीज हुई वो पार्टनर्स को ही मिलने वाली है। ओके, समझ लग गया आपको तीनों केस, तीनों केस के एक केस का सेकंड केस के आगे तीन केस वो भी आपको समझ लग गए बहुत अच्छे तरीके से, मुझे लगता है समझ लग गए होंगे। अगर कोई कन्फ्यूजन है तो कमेंट कर लो भाई, वो तो हम रिप्लाई करने वाले हैं। ओके, सो अब और अच्छे तरीके से समझने के लिए एक Example उठाते हैं और Example को कंटिन्यू करके पूरी, पूरा तरीके से एलेबोरेट करेंगे और उसके बाद आपको सारा का सारा टॉपिक प्रैक्टिकली थ्योरेटिकली समझ लग जाएगा। Example करते हैं TS Grewal की बुक से। A, B and C sharing profit and loss in the ratio of three, four is to three is to two, decide to share future profit and loss in the ratio of two is to three is to four with effect from 1st April 2019. An extract of their balance sheet as on 31st March 2019 is वो मैं आपको बैलेंस शीट दी हुई है निकाल के, लाइबिलिटी साइड आपको दिया हुआ है इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व 18,000 और एसेट्स दिए हुए हैं एसेट साइड क्या, इन्वेस्टमेंट एट कॉस्ट कितनी है 2 लाख। ओके, उसके बाद आपको लिखा है show the accounting treatment under the following alternative cases. Total 5 case दिए हुए हैं नंबर ऑफ जिसका ट्रीटमेंट आपने शो करना है सारे का सारा वन बाय वन। ओके, पहला केस है हमारे पास if there is no other information. अब हमारे पास कोई इंफॉर्मेशन नहीं गिवन कि इन्वेस्टमेंट कितने की उसकी मार्केट वैल्यू है, बड़ी है, घटी है, इक्वल है, क्या है, कुछ नहीं बताया, तो आप क्या समझोगे, क्या अज्यूम करोगे? Simple, market value is equal to book value. Okay, आप सिंपली ये केस लगा दोगे कि मार्केट वैल्यू इक्वल ही है बुक वैल्यू के, क्योंकि हमें इंफॉर्मेशन नहीं दी तो हम इंक्रीज और डिक्रीज तो अज्यूम कर नहीं सकते, क्योंकि इंक्रीज डिक्रीज कितना हुआ, 10,000, 20,000, 1 लाख, 2 लाख कितना हुआ वो तो आप अज्यूम नहीं कर सकते। इक्वल टू तो हम अज्यूम कर सकते हैं ना कि जितने की की थी उतने की तो होनी चाहिए यार। सो, इस केस को हम सिंपली सॉल्व कर देंगे, जितना भी रिजर्व है वो सारे का सारा डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे अमंग द ऑल 3 पार्टनर्स। तो जर्नल का फॉर्मेट बना लीजिए और डेट कॉलम में लिखिए फर्स्ट अप्रैल 2019 और केस नंबर 1 की जर्नल एंट्री हमारे पास आ गई। Investment fluctuation reserve account debit to A's capital account, to B's capital account, to C's capital account. अब इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व हमारे पास कितना दिया बैलेंस शीट में, 18,000, तो लिखिए डेबिट कॉलम में 18,000 और इस 18,000 को तीनों ही तीनों पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट करना है। किस रेशो में, मैंने बार बार आपको फोकसली बताया है किस रेशो में करना है, ओल्ड रेशो में, एग्जैक्टली, ठीक है। इसको हम करेंगे ओल्ड रेशो में डिस्ट्रीब्यूट। ओल्ड रेशो हमारे पास दी हुई है four is to three is to two, तो इसका टोटल लगा लीजिए, ये हमारे पास टोटल आ गया 9, तो ए का शेयर निकलेगा 18,000 मल्टीप्लाई बाय 4 डिवाइडेड बाय 9। 9 को कट करेंगे 18 के साथ तो हमारे पास 2 आ गया, 2000 मल्टीप्लाई बाय 4 तो ये निकल गया हमारा 8000। सेम वे वी का निकल जाएगा 18,000 मल्टीप्लाई बाय 3 डिवाइडेड बाय 9, कट किया और 2000 मल्टीप्लाई बाय 3 किया तो हमारे पास आ गया 6000। ऐसे ही सी का कैलकुलेट कर लीजिए, 18,000 मल्टीप्लाई बाय 2 डिवाइडेड बाय 9, सी का शेयर कितना है, 2 है, ओके। तो डिवाइड कर दिया तो ये हमारे पास आ गया 2000, 2000 को 2 से मल्टीप्लाई किया तो ये निकला 4000, तो क्रेडिट कॉलम में आ गया 4000, ओके। और इसकी नरेशन आ जाएगी हमारे पास, being the transfer of excess investment fluctuation reserve to partners capital account in their old profit sharing ratio.
सो ये केस हमारा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब नेक्स्ट केस करते हैं। केस नंबर सेकंड है हमारे पास, if the market value of investment is equal to 2 lakh. अब ये भी केस सेम, सेम ही हो गया, इसमें उसने बताया हुआ है कि इक्वल टू 2 लाख है, means book value is equal to market value है। पहले केस में हमने एज्यूम कर लिया था कि इक्वल ही होगी क्योंकि हमें कुछ बताया नहीं है, तो कुछ नहीं करना है, सेम ही केस है, सेम ही डिस्ट्रीब्यूशन, सेम ही जनरल एंट्री बन जाएगी। उसमें एज्यूम करके किया था, इसमें एक्चुअल में है। ओके, तो ले लिखी है केस नंबर 2 की भी same ditto entry copy paste. Clear. Third case है हमारे पास, if the market value of investment is 1,91,000। अब क्या आ गया, मार्केट वैल्यू 1,91,000 है और बुक वैल्यू कितनी है हमारे पास, 2 लाख। सो ये क्या है, कम है ना, book value minus market value किया तो लॉस कितना है हमारे पास, 2 lakh minus 1,91,000 equal to 9,000। अब 9,000 का हमारे पास लॉस आ गया और हमारे पास रिजर्व कितने का, 18,000 का। अब कम है लेकिन रिजर्व से कम नहीं है। ओके, लॉस जो है रिजर्व से कम है और वैसे लॉस है हमारे पास, तो रिजर्व हमारा 18,000 है और लॉस हमारा है 9,000, तो 9,000 हमारा रिजर्व एक्सेस है और 9,000 हम इन्वेस्टमेंट को देंगे और 9,000 जो बचेगा वो पार्टनर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। तो इसकी जनरल एंट्री हमारी बन जाएगी केस नंबर 3 की, investment fluctuation reserve account debit to investment account, जितने का लॉस है, to A's capital, to B's capital, to C's capital. Investment fluctuation reserve account के सामने डेबिट कॉलम में आ जाएगा 18,000 और इन्वेस्टमेंट अकाउंट के सामने आ जाएगा 9,000, जो हमने पीछे कैलकुलेट किया, 2 लाख माइनस वन, वन नाइनटी वन थाउजेंड। और ए के कैपिटल के सामने आ जाएगा 9,000 मल्टीप्लाई बाय 4 बाय 9। अब बचा कितना है, 9,000 को उसी 9,000 को हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। सो 9 को 9 से कट दिया तो 1,000 आ गया, 1,000 मल्टीप्लाई बाय 4 तो ये हमारा आ गया 4,000। सेम वे में हम कटिंग करके कैलकुलेशन कर लेंगे बी और सी की भी, और बी का हमारे पास निकल के आ गया 3,000 और सी का आ जाएगा 2,000। इसकी नरेशन लिख देंगे हम, being the transfer of excess investment fluctuation reserve account to partners capital account in their old profit sharing ratio after adjusting with the investment account. Next है हमारे पास case number 4, if the market value of investment is 2,18,000। अब इस केस में मार्केट वैल्यू क्या है, ज़्यादा है, क्योंकि बुक वैल्यू कितनी है हमारी 2 लाख।
Market value minus book value की कितना एक्सेस आ गया, 18,000 का। तो 18,000 का प्रॉफिट हो रहा है। तो इसमें क्या करेंगे, जो इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व है वो तो हमारा यूज नहीं होगा, तो वो सारे का सारा हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे अमंग द पार्टनर्स, और जो जो प्रॉफिट हो रहा है वो हम बुक कर लेंगे इन बुक्स में। तो इन्वेस्टमेंट की वैल्यू बुक्स में इंक्रीज करने के लिए इन्वेस्टमेंट को डेबिट करके रीवैल्यूएशन को क्रेडिट कर देंगे। चलिए इनकी भी जनरल एंट्री कर लेते हैं। केस नंबर 4 की सबसे पहले लिखेंगे हम investment fluctuation reserve account debit to A's capital account, to B's capital account, to C's capital account. जे तो हमारी डिट्टो एंट्री बन गई जो फर्स्ट केस की और सेकंड केस की थी, वो सारी की सारी कैलकुलेशन सेम आ जाएगी। फ्लक्चुएशन रिजर्व अकाउंट के सामने 18,000 आ जाएगा और ए की कैलकुलेशन सेम करके हमारा निकलेगा 8,000, बी का निकलेगा 6,000 और सी का निकलेगा 4,000। नरेशन आ जाएगी being the transfer of excess fluctuation reserve account to the partners capital account in their old profit sharing ratio. जो नेक्स्ट एंट्री रिकॉर्ड होगी वो नहीं होगी, वो हमने पीछे समझी हुई है। उसमें क्या करना है, हमने इन्वेस्टमेंट को बढ़ाना है, इंक्रीज करना है, क्योंकि इन्वेस्टमेंट की बुक वैल्यू इंक्रीज हो चुकी है तो वो हमने बुक्स में भी शो करनी है जितनी इंक्रीज हुई है। तो वो कैसे करेंगे, investment account debit to revaluation account. So investment account के सामने डेबिट कॉलम में जाएगा 18,000 और रीवैल्यूएशन अकाउंट के सामने भी आ जाएगा 18,000। सेम अमाउंट है ना, 2,18,000 माइनस 2,18,000 ही आ गया। ओके, इसकी नरेशन आ जाएगी हमारी being the value of investment bought up in the up to the market value. जो इन्वेस्टमेंट की वैल्यू थी बुक वैल्यू, उसको हमने up to the market value bought up कर लिया, बुक्स में रिकॉर्ड कर लिया। आपका यही केस अगर आता है क्वेश्चन में तो उसका तो आप जो प्रॉफिट है वो डिस्ट्रीब्यूट कर दोगे अमंग द पार्टनर, तो उसकी एंट्री बन जाएगी revaluation account debit to A's capital account, to B's capital account, to C's capital account. अब रीवैल्यूएशन के सामने कितना प्रॉफिट है, 18,000, तो वो डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे among the partner, 18,000 multiply by 4 divided by 9, तो ये भी हमारा सेम अमाउंट ही आ जाएगा, कितना 8,000, 6,000, 4,000, सारी की सारी कैलकुलेशन सेम है क्योंकि फिगर ही सेम है। ओके, इसकी नरेशन हम लिख देंगे being the transfer of profit on revaluation account to the partners capital account. अब लास्ट केस है हमारे पास, case number 5, if market value of investment is 1,73,000। अब मार्केट वैल्यू 2 लाख से घट कर आ गई है 1,73,000, तो जब बुक वैल्यू से इसको माइनस किया 2 लाख माइनस 1,73,000, तो हमारा लॉस कितना निकला 27,000। लेकिन हमारा रिजर्व कितना है 18,000। सो ये रिजर्व से भी ज़्यादा का लॉस हो चुका है, तो जो वो बैलेंस है वो कहाँ से बेयर करेंगे हम, रीवैल्यूएशन अकाउंट से, जो जाएगा पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में। ओके।
चलिए अब हम इसकी जनरल एंट्री रिकॉर्ड कर लेते हैं। Case number 5, investment fluctuation reserve account debit, revaluation account debit to investment account, क्योंकि हम इन्वेस्टमेंट को कम कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट को क्रेडिट करना है, सारी की सारी जो भी इन्वेस्टमेंट की वैल्यू वो कम हो जाएगी। कितनी कम होगी? 27,000। सो 8,000 तो हम एक फ्लक्चुएशन रिजर्व, 18,000, सॉरी, 18,000 तो हम इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व से ले लेंगे, और जो एक्सेस 9,000 है वो हम कहाँ से लेंगे? रीवैल्यूएशन अकाउंट से। वो रीवैल्यूएशन अकाउंट के सामने लिख दो 9,000। तो इन्वेस्टमेंट के सामने टोटल कितना आ गया? 27,000 क्रेडिट में। तो इन्वेस्टमेंट डेबिट थी हमारे पास 2 लाख की, क्रेडिट की हमने 27,000 की, तो नेट हमारे पास अब बैलेंस शीट में कितनी रह जाएगी? 1,73,000। Very good. Being the fall in value of investment adjusted through investment fluctuation reserve and shortfall charge to revaluation account. इसकी ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड हो जाएगी, जो लॉस है रीवैल्यूएशन का वो ट्रांसफर करेंगे हम पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में। तो वो कैसे करेंगे? A's capital account debit, B's capital account debit, C's capital account debit to revaluation account. कितना लॉस है? 9,000 का। तो रीवैल्यूएशन अकाउंट के सामने आ गया 9,000 और इसको हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे among the partner in the old profit sharing ratio. 9,000 multiply by 4 divided by 9, 9 से 9 कट के 1,000 आ गया और मल्टीप्लाई किया 4,000 आ जाएगा। बी का आ जाएगा 3,000 और सी का भी ऐसे ही आ जाएगा 2,000। इसकी नरेशन आ जाएगी being the transfer of loss on revaluation to partners capital account in the old profit sharing ratio. चलिए ये हमारा टॉपिक खत्म हो चुका है। आगे हम करते हैं डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। अब डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का मीनिंग भी मैंने को समझाया ना वीडियो में, वही होते हैं जो ह्यूज एक्सपेंडिचर होता है, बहुत ही ज़्यादा बड़ा खर्चा हो जाता है हमारा, जिसको हम एक साल में कवर नहीं कर पाते, एक साल के प्रॉफिट में से उसको डिडक्ट नहीं कर पाते। अगर करते हैं तो वो लॉस में कन्वर्ट हो जाता है, लॉस भी इतना ज़्यादा होता है जो भी हम इनकम टैक्स वो करने नहीं देता हमें। ओके, इसका तो सिंपल सा ट्रीटमेंट है, सारे का सारा जितना भी हमारे पास बैलेंस बचा पड़ा है डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का, वो सारे का सारा हम डाल देंगे पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट को। ठीक है, डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हमारे एसेट साइड होते हैं, वो डेबिट होता है, उसको हम क्रेडिट करेंगे। सो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट हमारा करेंगे इसको डेबिट। ओके, तो इसकी जनरल एंट्री बन जाएगी हमारी पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट या फिर partners current account debit to deferred revenue expenditure account. जितना भी अमाउंट है वो सारे के सारा डल जाएगा।
तो चलिए इसकी भी इलस्ट्रेशन कर लेते हैं एक छोटी सी TS Grewal की बुक से। Hardeep and Sandeep are partner sharing profit in the ratio four is to one. They decide to share the profit equally with effect from first April 2019. Their balance sheet as on 31st March 2019 shows the balance of advertisement suspense account of rupees 20,000. Pass the journal entry or at the time of change in profit sharing ratio. इस इलस्ट्रेशन में आपको एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस अकाउंट दिया हुआ है। Advertisement suspense account is the major example of deferred revenue expenditure. Deferred revenue expenditure जो एसेट हम क्रिएट करके रखते हैं उसका सबसे बड़ा एग्जांपल है एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस अकाउंट। सोल्यूशन क्या है इसका बनेगा हमारे पास, जर्नल एंट्री का फॉर्मेट ड्रॉ कर लीजिए और डेट पाइए 2019 अप्रैल फर्स्ट। पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट हमने क्या करनी है, डेबिट, फिर दोनों ही पार्टनर्स की कैपिटल को हम डेबिट कर दीजिए। Hardeep capital account debit, Sandeep capital account debit to advertisement suspense account. Okay, और ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में हम इसको डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। 20,000 है हमारे पास, तो लिखिए हरदीप के सामने 20,000 मल्टीप्लाई बाय 4 डिवाइडेड बाय 5, 5 के साथ 20 को कट किया तो हमारे पास आ गया 4,000। 4,000 मल्टीप्लाई बाय 4 जो निकला 16,000। सेम वे संदीप की कैलकुलेशन बन जाएगी और निकलेगा 4,000 और एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस अकाउंट के सामने फुल अमाउंट आ जाएगा 20,000 का क्रेडिट कॉलम में। नरेशन लिख देंगे छोटी सी, being the advertisement suspense account written off, means खत्म कर दिया, अब उसको बुक्स में नहीं रखना। अब रीवैल्यूएशन अकाउंट का मीनिंग तो समझ लग गया आपको, लेकिन रीज़न क्या है, क्यों बनाना है रीवैल्यूएशन अकाउंट। अब देखिए, अब पार्टनर क्या कर रहे हैं, फ्यूचर में अपना प्रॉफिट शेयर जो है चेंज कर रहे हैं। पहले अगर इक्वल थे, अब वो टू इज टू थ्री कर रहे हैं या फाइव इज टू फोर कर रहे हैं, समथिंग कुछ भी वो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो अपनी चेंज कर रहे हैं। तो जो भी एट द पॉइंट जब हमारा चेंज हो गया तब तक का जो भी बैलेंस शीट में था एसेट्स चाहे वो लायबिलिटी, उन सब एसेट्स और लायबिलिटीज पर पार्टनर्स का पुरानी रेशो पे हक था, means old sharing profit ratio में ही वो सारे का सारा उनके पास आने वाला था जहाँ उनसे कोई पेमेंट जाने वाली थी। अब हम क्या करेंगे, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो चेंज होगी, ठीक है, हम चैप्टर कर रहे हैं ना change in profit sharing ratio among the existing partner, तो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो चेंज होगी है तो जो भी एसेट्स का भी शेयर होगा या फिर लायबिलिटी जो पे करनी पड़ेगी वो भी चेंज होगा ना। तो चेंज होगा तो उसकी सबसे पहले हम क्या करेंगे, री असेसमेंट कर देंगे लायबिलिटीज की और एसेट्स को कर देंगे reevaluate up to the date of change in profit sharing ratio, ठीक है। अब इसके दो मेथड है करने के लिए, रीजन आपको पता चल गया, मीनिंग पता चल गया। अब हम इन दो मेथड को अच्छे तरीके से समझ लेते हैं।
सो अकाउंटिंग ट्रीटमेंट करने का पहला मेथड है हमारे पास record revised value of assets and liability in the books of firm. Means पहले मेथड में हमने क्या करना है, जितनी भी वैल्यूएशन रिवाइज हुई है, एसेट्स की वैल्यू इंक्रीज हुई, डिक्रीज हुई, लायबिलिटी की वैल्यू इंक्रीज हुई, डिक्रीज हुई, वो सारे का सारा इंक्रीज और डिक्रीज रिकॉर्ड करना है हमने फर्म की बुक्स में। और दूसरा मेथड है हमारे पास not to record the revised value of assets and liability in the books of firm. दूसरे मेथड में कुछ भी अगर एसेट बढ़ भी रहा है लेकिन हम बैलेंस शीट में एसेट की फिगर चेंज नहीं करेंगे, एसेट जो था वही रहेगा, उसका नेट इफेक्ट जो आएगा वो कैपिटल में उसका ट्रीटमेंट होगा। मींस जो भी वैल्यू इंक्रीज और डिक्रीज हो रही है वो बुक्स में रिकॉर्ड नहीं होगी। ओके, दो मेथड है, वो कैसे कैसे करने हैं उसको हम आगे समझ लेते हैं। अब पहला मेथड है जो हमारा, जिसमें हम बुक्स में रिकॉर्ड करने वाले हैं रिवाइज्ड वैल्यूज, उसमें सबसे पहले हमारे पास बनेगा रीवैल्यूएशन अकाउंट। जो हमने मीनिंग पढ़ा ना पीछे रीवैल्यूएशन अकाउंट, वो किस में बनेगा, पहले मेथड में। उसमें क्या, कैसे बनेगा, क्यों बनेगा, वो तो हम समझ ही चुके हैं, ठीक है। अगर आप रिकॉर्ड करना चाहते हो फर्म की बुक्स में कोई भी इंक्रीज आया हो एसेट्स की वैल्यू में या फिर लायबिलिटी की वैल्यू में, या फिर कोई डिक्रीज आया हो एसेट्स की वैल्यू में या फिर लायबिलिटी की वैल्यू में, कोई भी इंक्रीज डिक्रीज आप बुक्स में रिकॉर्ड करना चाहते हो तो आपको एक रीवैल्यूएशन अकाउंट प्रिपेयर करना पड़ेगा, जिसकी हेल्प से आप सभी एसेट्स और लायबिलिटीज की वैल्यू को रीअसेस्ड और रीवैल्यूड कर सकते हो इन बैलेंस शीट। इन सब का ट्रीटमेंट करने के लिए हम बेसिक जर्नल एंट्रीज डालेंगे, जिससे आपका क्या होगा, रीवैल्यूएशन अकाउंट बनाना आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएगा। क्योंकि जर्नल से लेजर की पोस्टिंग तो आसान ही होती है, प्लस वन में देखा ही है ना, अगर जर्नल बन गया तो लेजर तो ऑटोमेटिकली बने जाएगा। तो चलिए अब हम अकाउंटिंग एंट्रीज कर लेते हैं, जो जो जर्नल एंट्रीज डालेंगे जिसके अकॉर्डिंग आपका रीवैल्यूएशन अकाउंट एक्यूरेट बन जाए और आपकी बैलेंस शीट में फिगर्स चेंज हो जाएं, एसेट की वैल्यूज रीवैल्यूड हो जाए और लायबिलिटी रीअसेस्ड हो जाए। सबसे पहले हम जब पहली जर्नल एंट्री रिकॉर्ड करते हैं, अगर किसी भी एसेट की वैल्यू में इंक्रीज आता है तो उसे कैसे रिकॉर्ड करना है बुक्स में, सबसे पहले हम समझते हैं। अब जब भी एसेट की वैल्यू में इंक्रीज आता है तो इंक्रीज इन एसेट्स को हम करते हैं डेबिट, या फिर व्हाट कम्स इन के अकॉर्डिंग, गोल्डन रूल्स के अकॉर्डिंग भी हम डेबिट करते हैं, ठीक है। मॉडर्न रूल्स ऑफ अकाउंटिंग के अकॉर्डिंग हम इंक्रीज इन एसेट्स वैल्यू को हम डेबिट करते हैं। तो एसेट्स को हम क्या करेंगे, डेबिट। क्रेडिट किसको करेंगे, जो हम नया अकाउंट बना रहे हैं, रीवैल्यूएशन अकाउंट।
तो जर्नल एंट्री हमारी बन जाएगी assets account debit to revaluation account. अब एसेट एक हो, दो हो, तीन हो, चार हो, जितने भी हो, बाय नेम आप लिख दोगे। जैसे, अ, कोई भी नेम ले लो, building, land, plant, machine, furniture, fixture, computer, ऐसे लाइन वाइज सारे लिख लोगे। जो जो भी आपकी वैल्यू इंक्रीज जिनकी भी हुई है वो सभी को डेबिट कर दोगे, टू कर दोगे टोटल अमाउंट रीवैल्यूएशन को credit. Okay, second journal entry record करेंगे जब वैल्यू ऑफ एसेट डिक्रीज हो। अब according to modern rules of accounting जब वैल्यू ऑफ एसेट डिक्रीज होती है तो उसे हम क्या करते हैं, क्रेडिट करते हैं। कोई भी एसेट डिक्रीज होगा तो उसे क्रेडिट करेंगे, इंक्रीज होगा तो डेबिट करेंगे, according to asset rule under modern rules of accounting. तो इसकी जर्नल एंट्री बन जाएगी हमारी revaluation account debit to assets account. अब वो एसेट सारे जितने भी डिक्रीज होंगे वो सभी के सभी एसेट्स के नेम जहां पर आ जाएंगे, प्लांट, लैंड, बिल्डिंग जो भी है ऐसा, ठीक है। वन बाय वन जितने भी अकाउंट हो, वन हो, चार हो, पाँच हो, दस हो, जितने मर्जी हो, वो सारे के सारे आ जाएंगे और रीवैल्यूएशन अकाउंट में डेबिट कॉलम में टोटल अमाउंट डल जाएगा। थर्ड ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करेंगे हम for the increase in the amount of liabilities. अब लायबिलिटीज का अमाउंट अगर इंक्रीज हो रहा है उसको भी रिकॉर्ड करना है ना भाई, उसको कैसे रिकॉर्ड करेंगे? According to modern rules of accounting increase in liability को हम करते हैं क्रेडिट, लायबिलिटी रूल के अकॉर्डिंग। तो इसकी भी जनरल एंट्री बन जाएगी सेम ही, revaluation account debit to all liabilities account. Individual liabilities लिखनी है हमने वन टू थ्री फोर फाइव जितनी भी हो, ठीक है। रीवैल्यूएशन अकाउंट के सामने डेबिट कॉलम में टोटल अमाउंट आ जाएगा और एक एक लायबिलिटी के सामने क्रेडिट कॉलम में अमाउंट आता जाएगा। फोर्थ जनरल एंट्री रिकॉर्ड होगी for the decrease in the amount of liability. अगर अब डिक्रीज होगी लायबिलिटी तो according to modern rules of accounting liability decrease होती है डेबिट होकर, ओके, उसको हम करते हैं डेबिट। तो liabilities account debit to revaluation account, वो लायबिलिटीज इंडिविजुअली आएंगी जितनी भी होंगी, ठीक है, वो सारी के सारी एक एक करके आप लिख के रीवैल्यूएशन अकाउंट में टोटल डाल दोगे। और नेक्स्ट जनरल एंट्री हम रिकॉर्ड करेंगे fifth, for the recording and unrecorded assets. अब कोई एसेट्स हैं हमारे पास फर्म के पास, लेकिन बुक्स में उसको रिकॉर्ड ही नहीं किया, ठीक है, बुक्स में उसका कोई रिकॉर्ड नहीं है, वो अनरिकॉर्डेड एसेट है, उसकी जनरल एंट्री हम रिकॉर्ड करेंगे।
Unrecorded asset account debit to revaluation account. एक हिसाब से क्या हो रहा है, एसेट में हमारे इंक्रीज ही आ रहा है ना, हमारे पास एक नया एसेट आ रहा है फर्म के पास, वो एसेट रिकॉर्ड नहीं था, फर्म को तो पता ही नहीं था हमारा एसेट है भी या नहीं, लेकिन अब एक नया एसेट्स आ गया, मींस एसेट की वैल्यू में इंक्रीज हो रहा है, इसको हम कर रहे हैं according to modern rules of accounting debit. Okay, तो रीवैल्यूएशन अकाउंट में हम उसको कर देंगे रीवैल्यूएशन को क्रेडिट, ठीक है। सेम वे सिक्स एंट्री है for the recording of an unrecorded liability. अब कोई लाइबिलिटी हमारी रेज होगी, हमें पता ही नहीं, बुक्स में रह गई हमसे, वो रिकॉर्ड नहीं कर पाए हम बुक्स में, तो लाइबिलिटी जब क्रिएट करनी होती है तो वो क्रेडिट होके क्रिएट होती है। According to modern rules of accounting increase in liability को हम करते हैं क्रेडिट, तो इसकी एंट्री क्या बन जाएगी, revaluation account debit to unrecorded liability account. ये सिक्स ट्रीटमेंट्स हो जाएंगे। उसके बाद हमारे पास आ जाएगा एक जर्नल एंट्री, वो है expenses on reconstitution of firm. अगर कोई खर्चा रिकंस्ट्रक्टेड पर हो रहा है, change in profit sharing ratio हो रही है ना, अब एसेट्स की रीवैल्यूएशन करनी है, लाइबिलिटी को रीअसेस्ड करना है, किसी ना किसी को तो हम लगाएंगे ना, उस पर हमारे पास कोई ना कोई खर्चा आएगा। अगर हमने कोई पर्सनल बंदा रख दिया, एक्स्ट्रा बंदा कोई रख लिया, उसको बोला कि इसकी मार्केट वैल्यू ढूंढो, इसकी भी करो, इसको भी करो, सारा कुछ आप सेट करके हमें एक नई बैलेंस शीट बना के दे दो, उसका जो अकाउंटेंट का खर्चा आएगा वो उस एक्सपेंस को हम बोलते हैं expenses on reconstitution of the firm. अब इस केस में when remuneration is paid to the partner, अब रीअसेसमेंट पार्टनर ही कर रहा है, तो पार्टनर को अगर हम दे रहे हैं रेम्यूनरेशन उसके अगेंस्ट, तो उसकी जनरल एंट्री हमारी बन जाएगी revaluation account debit to concern partners capital account. अब पार्टनर्स को पैसे मिल रहे हैं according to modern rules of accounting, capital जब इंक्रीज होती है तो उसे हम क्या करते हैं, क्रेडिट। अब सेकंड केस आ जाएगा एक्सपेंसेस वाले केस में, जब पार्टनर बॉन्ड कर रहा हो एक्सपेंस को, लेकिन पे कौन कर रहा है, पे कर रही है फर्म, जहां पर फर्म पे कर रही है। अगर तो एक रेम्यूनरेशन देना था सिंपल, फर्म पे करती थी, वो फर्स्ट केस था। सेकंड केस में पार्टनर एक्सपेंस खुद पे करेगा, वो बोल रहा है कि मेरी कैपिटल से काट लेना, लेकिन हम इसको बंदे को हायर करेंगे या कुछ भी, आप पे कर दो, कैश दे दो। उस केस में जनरल एंट्री बन जाएगी हमारी concern partners capital account debit to cash और बैंक अकाउंट। अब कंसर्न पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट को डेबिट क्यों किया, क्योंकि वो जिस पार्टनर ने भी गारंटी दी है एक्सपेंस बियर करने की, उस पार्टनर को उस पार्टनर की कैपिटल डिक्रीज होगी, क्योंकि उसकी पार्टनर की कैपिटल से हम लेंगे ना पैसे, तो डिक्रीज करेंगे capital. According to modern rules of accounting decrease in capital को हम करते हैं डेबिट, और कैश और बैंक हमारा एसेट्स है वो डिक्रीज हो रहा है वो भी, तो डिक्रीज इन एसेट को हम करते हैं क्रेडिट। ओके, और एक्सपेंसेस के केस में लास्ट केस है हमारे पास, when expenses are incurred and paid by the firm. Firm ने ही इंकर किए हुए हैं, फर्म ही पे कर रही है, उसमें पार्टनर्स का कोई रोल ही नहीं है, कोई थर्ड पर्सन रखा हुआ है उसको हम पैसे दे रहे हैं और फर्म ही उसका खर्चा पे कर रही है। उस केस में जनरल एंट्री रिकॉर्ड हो जाएगी revaluation account debit to cash and bank account. Revaluation हमारा खर्चा है उसको डेबिट कर दिया हमने, कैश और बैंक हमारा डिक्रीज हो रहा है तो उसको हमने कर दिया क्रेडिट। ओके, तो जे अकाउंटिंग ट्रीटमेंट तो ऐसे ही होगा। अब इन जर्नल एंट्रीज से हम बना लेते हैं रीवैल्यूएशन अकाउंट, एक लेजर बन जाएगा जिसको हम बोलते हैं रीवैल्यूएशन अकाउंट। और लास्ट जनरल एंट्री हमारी बन जाएगी for the transfer of balance of revaluation account. अगर तो हमारे पास प्रॉफिट आया तो हम कैसे रिकॉर्ड करेंगे और लॉस आया तो कैसे रिकॉर्ड करेंगे। अब अगर क्रेडिट साइड का टोटल डेबिट साइड के टोटल से ज़्यादा होगा तो हमारे पास क्या निकलेगा, प्रॉफिट। तो उस केस में हम रीवैल्यूएशन अकाउंट को करेंगे डेबिट टू पार्टनर्स कैपिटल और करंट अकाउंट करेंगे। ठीक है, जितना भी प्रॉफिट आएगा वो ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में हम उसको डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, old profit sharing ratio. Gain और प्रॉफिट के केस में रीवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट हो जाएगा और लॉस के केस में रीवैल्यूएशन अकाउंट हमारा क्रेडिट हो जाएगा। जब डेबिट साइड ज़्यादा हो क्रेडिट साइड कम हो तो हमारे पास क्या निकल के आएगा, लॉस। तो उस केस में हम इसको कर देंगे क्रेडिट, पार्टनर्स कैपिटल और current account debit to revaluation account. अब रीवैल्यूएशन अकाउंट का स्पेसिमन समझ लेते हैं, फटाफट से समझ लग जाएगा क्योंकि जनरल एंट्री हम सारी कर ली है। जनरल एंट्री एक एक उठाएंगे, उसको पोस्ट करते जाएंगे। तो फॉर्मेट ड्रॉ कर लीजिए, सेम लेजर का फॉर्मेट ही बनेगा, बस डेट कॉलम को छोड़ दीजिए। डेबिट साइड बन जाएगी पर्टिकुलर एक अमाउंट और क्रेडिट साइड बन जाएगी पर्टिकुलर अमाउंट। सबसे पहली जनरल एंट्री देखिए हमने रिकॉर्ड की थी assets account debit to revaluation account. तो जितने भी एसेट्स हैं उनकी वैल्यू जो इंक्रीज हुई है, जहां पर रीवैल्यूएशन अकाउंट क्या हो रहा है, क्रेडिट हो रहा है, तो रीवैल्यूएशन अकाउंट की क्रेडिट साइड जाएंगे और लिख देंगे by assets increase in the value. अगर कोई इंक्रीज हो रहा है तो वो वाला इंडिविजुअली आ जाएंगे जहां पर भी जो जो एसेट्स आपने लिखे हैं वो सारे, और सामने आ जाएगा अमाउंट।
नेक्स्ट जर्नल एंट्री हम रिकॉर्ड की थी decrease in the value of assets, तो इसमें रीवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट हो रहा है तो इसको हम रीवैल्यूएशन अकाउंट की डेबिट साइड लिख देंगे। टू एसेट्स अकाउंट, जो भी डिक्रीज हुआ है वैल्यू का वो वन बाय वन जितने भी एसेट्स हो वो सारे के सारे एसेट्स आ जाएंगे और इंडिविजुअली हम एक एक करके उसको रिकॉर्ड कर देंगे। ओके, एसेट्स अकाउंट को रिप्लेस करके। नेक्स्ट जर्नल एंट्री हमने रिकॉर्ड की थी increase in the amount of liability, उसमें रीवैल्यूएशन अकाउंट भी डेबिट हो रहा था, इसको भी हम रीवैल्यूएशन अकाउंट की डेबिट साइड लिख देते हैं। टू लाइबिलिटीज अकाउंट, जो भी डिक्रीज हुआ वैल्यू में लाइबिलिटीज अकाउंट वो भी इंडिविजुअल आ जाएंगी, जो जो लाइबिलिटी होंगी उतने अकाउंट यहाँ पर आ जाएंगे। ओके, नेक्स्ट जर्नल एंट्री हमने की थी decrease in the amount of liability. अब लाइबिलिटी का अमाउंट डिक्रीज हो रहा है तो उसमें रीवैल्यूएशन अकाउंट क्या होगा हमारा, क्रेडिट होगा, तो इसको हम क्रेडिट साइड लिख देंगे बाय लाइबिलिटीज अकाउंट, वो भी एक एक करके आ जाएगी, जो जो भी लाइबिलिटी हमने क्रेडिट की है वो जहाँ पर आएगी। ओके, नेक्स्ट जर्नल एंट्री हमने रिकॉर्ड की थी for recording of unrecorded assets. अब अनरिकॉर्डेड एसेट्स में रीवैल्यूएशन अकाउंट क्या हो रहा है, क्रेडिट हो रहा है, तो इसको भी हम क्रेडिट साइड लिख देंगे बाय अनरिकॉर्डेड एसेट्स, जितने भी हों एक और दो हों वो सारे के सारे जहाँ पर आ जाएंगे। ओके, सेम ही हमने जहाँ पर रिकॉर्ड की थी अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी सिक्स ट्रांजैक्शन में, उसमें रीवैल्यूएशन अकाउंट हमने देखो डेबिट किया हुआ है, तो रीवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट, तो रीवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट साइड को हम मेंटेन कर लेते हैं, उसमें हम लिख देंगे टू अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी अकाउंट, जो भी लाइबिलिटी का नेम होगा वो वहाँ पर आ जाएगी। उसके बाद हमने एक्सपेंसेस की एंट्री रिकॉर्ड की थी। अगर तो हमने पार्टनर किसी को रेम्यूनरेशन दिया हुआ है तो वो तो उसमें रीवैल्यूएशन अकाउंट हमने क्या किया है, डेबिट किया है, तो उसको हम डेबिट साइड रिकॉर्ड कर लेंगे। To partners capital account bracket में लिख दो रेम्यूनरेशन, जो भी कंसर्न पार्टनर होगा उसका नेम जहाँ पर आ जाएगा। और नेक्स्ट केस में हमने देखा था concern partner capital account to cash लिखा था, इसमें रीवैल्यूएशन अकाउंट कहीं पे इंक्लूड नहीं है, तो इस केस में हम क्या करेंगे, इसको हम रीवैल्यूएशन अकाउंट में नहीं रिकॉर्ड करेंगे। नेक्स्ट जनरल एंट्री हमने समझी थी रीवैल्यूएशन अकाउंट टू कैश, जिसमें एक्सपेंस इंकर और बॉर्न बाय फर्म थे, तो इसमें क्या करेंगे हम, जे रीवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट हो रहा है तो रीवैल्यूएशन अकाउंट को डेबिट कर दीजिए, to cash and bank account expenses आ जाएंगे, जो भी एक्सपेंस है ब्रैकेट में उसका नाम लिख दो और रीवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट हो जाएगा। ओके, अब इसका जो नेट सेल निकलेगा वो हम या तो रीवैल्यूएशन पे गेन बनेगा या फिर लॉस बनेगा। अगर अब हम इसकी बैलेंसिंग कर लेंगे, जैसे पी एंड एल में हम प्रॉफिट और लॉस निकालते हैं, सेम वे में इसमें गेन निकलेगा हमारा डेबिट साइड और लॉस निकलेगा क्रेडिट साइड, जिसको हम लिख देंगे टू गेन या फिर लिख दो profit on revaluation transfer to partners capital account या फिर करंट अकाउंट।
सेम वे राइट साइड हम लिख देंगे by loss on revaluation transfer to partners capital account या फिर करंट अकाउंट। चलिए अब हम इस मेथड की क्या इलस्ट्रेशन कर लेते हैं। इलस्ट्रेशन है हमारे पास TS Grewal की बुक में से हम फिफ्टींथ नंबर करेंगे। Anil, Manvi and Payal are partner sharing profit and loss in the ratio five is to three is to two. Their balance sheet as on thirty first March two thousand nineteen stood as follow. और लिखा है हमारे पास they decided to share the profit and loss in the ratio of two is to two is to one with effect from first April 2019 and they agreed that land and building be appreciated by 10%, machinery be reduced by 15%, stock be increased by 1 lakh, the provision for doubtful debt to be created 5% of sundry debtor, the creditor of 5,000 is not to be claimed the dues, the claim on account of workman compensation is estimated 10,000, an expense of, uh, rupees 2000 was paid by the firm for getting the value of land and building certified from the chartered engineer. Pass the general entries and prepare the revaluation account. हमें फुल क्वेश्चन करने को नहीं बोला, लास्ट में लिखा है जनरल एंट्री पास करनी है और एक रीवैल्यूएशन अकाउंट को मेंटेन करना है। तो चलिए सोल्यूशंस देखते हैं इसका। सबसे पहले हम जर्नल्स एंट्रीज डालेंगे क्योंकि हमें पास करने को बोला है। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि क्या-क्या जनरल एंट्री हमारे पास डलेगी। यहाँ पर एक तो जनरल रिजर्व है हमारे पास बैलेंस शीट में दिया हुआ है, वो सारे का सारा डिस्ट्रीब्यूट होगा। वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व भी डिस्ट्रीब्यूट होगा, जितना भी बैलेंस उसका बचेगा अमंग द पार्टनर्स। और एसेट साइड कोई भी डेफर्ड लॉसेज या पी एंड एल का बैलेंस ऐसा कुछ नहीं दिया तो वो डिस्ट्रीब्यूट नहीं होगा। तो ये दोनों चीज़ें पहले हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। सो डेट कॉलम में लिखी है 2019 अप्रैल फर्स्ट की general reserve account debit to Anil's capital account, to Manvi's capital account, to Payal's capital account. ये हम जनरल एंट्रीज पहले समझ चुके हैं पिछली वीडियोस में, तो आपको मैं लिंक दे दूंगा, अगर आपको कोई दिक्कत है तो वो वीडियो को चेक कर लीजिए, अगर आपने नहीं देखा तो उसमें आपको ये सारे का सारा कवर हो जाएगा पूरा टॉपिक वर्कमैन कंपनसेशन और जनरल रिजर्व वगैरह का। तो चलिए अब इसका अमाउंट कैलकुलेट कर लेते हैं। जनरल रिजर्व हमारे पास दिया हुआ है 20,000 का, तो डेबिट कॉलम में जनरल रिजर्व के सामने तो आ जाएगा 20,000 और पार्टनर्स के बीच हम ओल्ड प्रॉफिट शेयर रेशियो में इसको डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। ओल्ड प्रॉफिट शेयर रेशियो हमें दी हुई है five is to three is to two, इसका टोटल हो गया 10। तो लिखिए अनिल का कैलकुलेट करते हैं पहले, 20,000 मल्टीप्लाई बाय 5 डिवाइडेड बाय 10। अब 5 को 10 के साथ कट लो या फिर 10 को 20,000 के साथ काट दो। 10 को 20,000 के साथ काटोगे तो आपके पास बचेगा 2,000। 2,000 मल्टीप्लाई बाय 5 करोगे तो आ गया 10,000, तो अनिल के सामने आ गया 10,000। सेम वे यहाँ मानवी का और पायल का भी कैलकुलेट कर लेंगे। मानवी का आ गया 6,000 और पायल का आ गया 4,000। छोटी सी नरेशन लिख देते हैं, being the general reserve credited to partners capital account in their old profit sharing ratio.
अब आगे हम कर लेंगे वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व जो हमारे पास दिया हुआ है थर्टी थाउजेंड का, उसकी भी जनरल एंट्री डाल के उसको भी हम राइट ऑफ कर देंगे, पार्टनर्स के अमंग उसको डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। ओके, लेकिन वर्कमैन कंपनसेशन की हमें देखिए एडजस्टमेंट भी दी हुई है, adjustment number six, a claim on account of workman compensation estimated ten thousand, estimated ten thousand का, तो हम इसकी एक प्रोविजन लिख लेंगे। ओके, तो जनरल एंट्री हमारी बन जाएगी workman compensation reserve account debit thirty thousand और to provision for workman compensation claim account कितना आ गया टेन थाउजेंड। अब वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व हमारा ज़्यादा था, क्लेम कम था, तो जो बाकी का बैलेंस बच जाएगा वो हम पार्टनर्स को दे देंगे। तो उसको लिख दीजिए to Anil's capital, to Manvi capital, to Payal's capital. Balance हमारा बच गया ट्वेंटी थाउजेंड, तो सेम ही कैलकुलेशन हो जाएगी जनरल रिजर्व वाली, twenty thousand multiply by five divided by ten, ये आ गया ten thousand, six thousand and four thousand. Narration आ जाएगी हमारी, being the workman compensation reserve after providing for claim credited to partners capital account in their old profit sharing ratio. अब बैलेंस शीट में कुछ भी ट्रांसफर होने वाला पार्टनर्स कैपिटल को जहाँ रीवैल्यूएशन को नहीं है, तो अब हम चलते हैं अपनी हमारी पहली एडजस्टमेंट की ओर। पहली एडजस्टमेंट है हमारे पास लैंड एंड बिल्डिंग भी एप्रिशिएटेड बाय टेन परसेंट। अब, अब क्या है, जो भी इंक्रीज होगा उन एसेट्स की हम एक एंट्री डालेंगे, जो भी एसेट डिक्रीज हो गए उसकी एक डाल देंगे, और जो भी लाइबिलिटी इंक्रीज होगी उसकी एक डाल देंगे, जो भी लाइबिलिटी डिक्रीज होगी उसकी भी एक जनरल एंट्री रिकॉर्ड करेंगे। ओके, तो देखिए हमारे पास जो सेकंड है उसमें तो मशीनरी रिड्यूस हो रही है, जे डिक्रीज वाला हो गया, जे नेक्स्ट जनरल एंट्री रिकॉर्ड करेंगे। स्टॉक भी हमारा इंक्रीज हो रहा है to one lakh, to one lakh लिखा है, मीन्स जो वैल्यू थी स्टॉक की अब वन लाख हो गई है, बुक्स में थी वो नाइन्टी थाउजेंड, तो टेन थाउजेंड का इंक्रीज हुआ। जे देखने वाली बात है, बाय नहीं लिखा जहां पर, क्या लिखा हुआ है टू। अगर लिखा हो स्टॉक भी इंक्रीज्ड बाय वन लाख, मीन्स वो वन लाख से बढ़ गया। जहां पर लिखा हुआ है टू वन लाख मीन्स वन लाख तक बढ़ गया, उतना हुआ। ठीक है, नाइन्टी थाउजेंड था, अब वो वन लाख हो चुका है। ओके, लैंड एंड बिल्डिंग का सिंपली हम टेन परसेंट कर लेंगे। टू लाख सिक्सटी थाउजेंड का टेन परसेंट किया तो हमारे पास आ गया ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड, तो स्टॉक का हमारा टेन थाउजेंड निकल ही चुका है। तो जनरल एंट्री रिकॉर्ड हो जाएगी land and building account debit, stock account debit to revaluation account. Land and building account के सामने आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड डेबिट कॉलम में और स्टॉक के सामने आ जाएगा टेन थाउजेंड डेबिट कॉलम में। रीवैल्यूएशन अकाउंट के सामने क्रेडिट कॉलम में आ जाएगा थर्टी सिक्स थाउजेंड। और छोटी सी नरेशन लिख देंगे, being the increase in value of land and building and stock recorded.
नेक्स्ट जनरल एंट्री हम रिकॉर्ड कर लेंगे डिक्रीज की। तो हमारे दो ही ऐसे डिक्रीज हो रहे हैं, एक तो मशीनरी रिड्यूस हो रही है बाय 15% एंड डेटर पे हम प्रोविजन रख रहे हैं 5% की, तो दोनों ही कम ही करने हैं ना, तो इसकी जनरल एंट्री हम रिकॉर्ड कर लेंगे। पहले हम मशीनरी की वैल्यू रिड्यूस कितनी हुई है वो कैलकुलेट कर लेते हैं। 15% मशीनरी है हमारे पास 3,50,000 मल्टीप्लाई बाय 15%, ये निकल के आ गया हमारे पास 52,500। सेम ही वे में हम डाउटफुल डेट की प्रोविजन का भी अमाउंट कैलकुलेट कर लेंगे। डेटर हमें दिए हुए हैं 1 लाख और प्रोविजन है 5%, तो ये निकल के आ गया 1 लाख मल्टीप्लाई बाय 5 डिवाइडेड बाय 100, ये आ गया 5,000। तो चलिए अब जनरल एंट्री रिकॉर्ड करते हैं। अब जब एसेट रिड्यूस होता है तो हम क्या करते हैं, उसको क्रेडिट करते हैं। तो revaluation account debit to machinery account to provision for doubtful debts account. Machinery के सामने अमाउंट आ जाएगा 52,500 और प्रोविजन हमारी है 5,000। टोटल करके हम रीवैल्यूएशन अकाउंट के सामने लिख देंगे 57,500। छोटी सी नरेशन आ जाएगी, being the decrease in value of machinery recorded and provision for doubtful debt is made. हम टोटल 5 एडजस्टमेंट का ट्रीटमेंट कर चुके हैं, हमारे पास 2 एडजस्टमेंट बाकी हैं, एक है फिफ्थ और एक है सेवन्थ। फिफ्थ एडजस्टमेंट है हमारे पास क्या, a creditor of rupees 5,000 is not to be claim the dues. Means क्या हो गया, लायबिलिटी हमारी डिक्रीज हो रही है। वो बोल रहे हैं हमें नहीं चाहिए, अपने हम क्लेम नहीं लेंगे 5,000। वो I think उसका बिजनेस बंद हो गया, या फिर वो कहीं और चले गए, शिफ्ट हो गए, या फिर उनको भूल गया, हमें उनको पैसे नहीं देने हैं, वो क्लेम करने नहीं आए हमें, हमें उनको पैसे भी नहीं देने। तो इसकी जनरल एंट्री हम रिकॉर्ड करेंगे sundry creditor account debit to revaluation account. जब भी लायबिलिटी डिक्रीज होती है तो उसको हम करते हैं डेबिट। तो सन्ड्री क्रेडिटर अकाउंट के सामने डेबिट कॉलम में देगा 5000 और रीवैल्यूएशन अकाउंट के सामने क्रेडिट कॉलम में देगा 5000, जितना अमाउंट गिवन है। Okay, being the amount of not payable return back, उसको हमने रिटर्न बैक कर लिया है, जनरेशन लिख दीजिए। ओके, नेक्स्ट एंड लास्ट है हमारे पास adjustment and expense of 2000 was paid by the firm for getting the value of land and building वगैरह। ठीक है, अब एक क्या है, खर्चा किया हमने रीवैल्यूएट करवाने के लिए एसेट्स को, तो ये कितना है 2000, तो ये कंपनी पे कर रही है, तो इसकी जनरल एंट्री क्या बन जाएगी, revaluation account debit to cash account. Revaluation account के सामने आ जाएगा 2000 डेबिट कॉलम में और कैश अकाउंट के सामने आ जाएगा क्रेडिट कॉलम में 2000, और नरेशन आ जाएगी being the expense of valuation of land and building recorded.
अब इसके बाद हम सिंपली रीवैल्यूएशन अकाउंट को प्रिपेयर कर लेंगे, जो भी प्रॉफिट एंड लॉस निकलेगा उसकी एक जनरल एंट्री बाद में रिकॉर्ड करेंगे। अब पहले रीवैल्यूएशन अकाउंट बनाना पड़ेगा, अगर नहीं बनाते हो तो फिर सारी कैलकुलेशन आपको कैलकुलेटर में करनी पड़ेगी, आपका प्रॉफिट लॉस गलत भी निकल सकता है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप रीवैल्यूएशन अकाउंट बना लीजिए और एक जनरल एंट्री की जगह छोड़ दीजिए, या फिर उसके बाद भी डालोगे तो कोई इशू नहीं है। तो फटाफट से रीवैल्यूएशन अकाउंट को प्रिपेयर करते हैं। सबसे पहले हमारे पास है रीवैल्यूएशन अकाउंट की एंट्री थर्ड वाली है, उसमें रीवैल्यूएशन अकाउंट इंक्लूडेड है, उसमें हमने रीवैल्यूएशन अकाउंट को क्रेडिट किया है, तो कर दीजिए दबा दब से क्रेडिट साइड लिख दीजिए रीवैल्यूएशन अकाउंट में। By land and building 26,000 and by stock account 10,000, दोनों के दोनों अकाउंट जहां पर आ गए। ओके, नेक्स्ट एंट्री में हमने रीवैल्यूएशन अकाउंट को डेबिट किया है, तो इसको हम डेबिट साइड ऑपरेट करेंगे, तो डेबिट साइड लिख दीजिए to machinery account 52,500 and to provision for doubtful debt 5,000। Next transaction में हमने रीवैल्यूएशन अकाउंट को क्रेडिट किया है, तो फिर से हम क्रेडिट साइड इसको लिख देंगे by sundry creditor account 5,000। Next general entry में हमने रीवैल्यूएशन को डेबिट किया है, तो इसको हम क्या करेंगे, फिर से डेबिट साइड लिख देंगे टू कैश अकाउंट, ब्रैकेट्स में लिख दो एक्सपेंस 2,000। सो जे हमारा रीवैल्यूएशन अकाउंट प्रिपेयर हो चुका है, तो इसका हम टोटल लगा लेते हैं। बोथ साइड का टोटल लगा लीजिए। डेबिट साइड का टोटल हमारे पास आ गया 59,500 और क्रेडिट साइड का टोटल हमारे पास आ गया 41,000। अब डेबिट साइड का टोटल हमारा ज़्यादा है और क्रेडिट साइड का टोटल कम है, तो डेबिट साइड बड़ी हुई तो डेबिट साइड का टोटल हम दोनों साइड लिख देंगे 59,500, 59,500 और 59,500 से हम सब्ट्रैक्ट करेंगे क्रेडिट साइड का टोटल 41,000, तो जो नेट बचा वो हमारा आ गया लॉस ऑन रिवैल्यूएशन, वो कितना आ गया 18,500। तो लॉस को हम लिखते हैं क्रेडिट साइड, क्योंकि क्रेडिट साइड बैलेंस निकला है, तो लिखिए by loss transfer to Anil's capital account, Manvi's capital account, Payal's capital account. Credit column में आ जाएगा हमारे पास जो अमाउंट का कॉलम है 18,500 और ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में इसको हम डिस्ट्रीब्यूट करके पार्टनर्स की कैपिटल अकाउंट में डाल देंगे। तो करिए इसका distribute 18,500 multiply by 5 divided by 10, तो किया तो ये हमारा निकल गया 9,250। ऐसे ही मानवी का करेंगे तो आ जाएगा 5,550 और पायल का आ जाएगा 3,700। अब इस लॉस डिस्ट्रीब्यूशन की हम एक जर्नल एंट्री रिकॉर्ड कर लेंगे। जर्नल एंट्री क्या बन जाएगी हमारी, Anil's capital account debit, Manvi's capital account debit, Payal's capital account debit to revaluation account, क्योंकि रीवैल्यूएशन का लॉस निकला है और रीवैल्यूएशन क्रेडिट हो रहा है तो उसको हमने क्रेडिट कर दिया। अनिल कैपिटल अकाउंट के सामने डेबिट कॉलम में आ जाएगा 9250 और मानवी's कैपिटल अकाउंट के सामने डेबिट कॉलम में आ जाएगा 5550 और पायल्स के सामने आ जाएगा 3700 और रीवैल्यूएशन के सामने टोटल अमाउंट आ जाएगा 18,500। नरेशन लिख देंगे, being the loss on revaluation debited to partners capital account in their old profit sharing ratio. So इसकी कैलकुलेशन को हम स्टेप बाय स्टेप समझ लेते हैं। सबसे पहले स्टेप में हम कैलकुलेट करेंगे नेट इफेक्ट ऑफ रीवैल्यूएशंस और लाइबिलिटी की रीअसेसमेंट का जो नेट इफेक्ट निकला उसको कैलकुलेट करेंगे। आपके पास चार चीजें होंगी, increase in value of assets और decrease in value of asset, increase in amount of liability और decrease in amount of liabilities. अब जो इंक्रीज होता है एसेट की वैल्यू में वो ऐड होता है और decrease in the amount of liability भी ऐड होता है, और डिक्रीज एसेट्स का और इंक्रीज लाइबिलिटी का, ये दोनों क्या होंगे, लेस होंगे। ऐसे ही हम इंक्रीज डिक्रीज को ऐड और सब्ट्रैक्ट करके नेट इफेक्ट निकाल लेंगे जो भी रीवैल्यूएशन का पड़ा है। सो, लिखिए, पहले हम कर लेंगे add increase in value of asset लिख लो, उसमें ऐड कर दो decrease in amount of liabilities और उसमें से लेस कर दो decrease in value of assets और less increase in amount of liabilities, और नेट इफेक्ट आपका निकल के आ जाएगा जो भी वो हम आगे देखेंगे। अब नेट इफेक्ट को सैक्रिफाइसिंग और गेनिंग रेशियो में डिवाइड करना है, तो अब हम क्या कैलकुलेट करेंगे सेकंड स्टेप में, सैक्रिफाइसिंग और gaining share of each partner, हर एक पार्टनर का किसने सैक्रिफाइस किया और किसने गेन किया वो निकालेंगे। अब अगर आपको सैक्रिफाइस शेयर और गेनिंग शेयर नहीं निकालना आता तो मैं आपको वीडियो का लिंक आई बटन में दे रहा हूँ, प्लीज़ चेक कर लीजिए, उसमें जाके सीख सकते हो। यहाँ पर मैं सिंपली आपको फॉर्मूला बता देता हूँ, old ratio minus new ratio, जो भी डिफरेंस आएगा उसको हम बोलते हैं सैक्रिफाइस या फिर गेन। अगर तो ओल्ड माइनस न्यू करके पॉजिटिव वैल्यू आती है तो वो हम सैक्रिफाइस मानेंगे, अगर नेगेटिव वैल्यू आती है तो गेन मानेंगे। नेगेटिव आएगी मींस न्यू रेशो ज़्यादा होगी, ओल्ड कम होगी तो नेगेटिव आएगी ना, क्योंकि माइनस न्यू के सामने आ गया। ओके, अब उसके बाद थर्ड स्टेप में हम करेंगे calculation of proportionate amount of net effect of revaluation. जो भी रीवैल्यूएशन का नेट इफेक्ट निकला है उसका प्रोपोर्शनेट निकालेंगे भी कितना प्रोपोर्शन चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। वो कैसे निकालेंगे हम, फॉर गेनिंग पार्टनर, अगर कोई गेनिंग पार्टनर है, एक है दो है जो भी है, उसका निकालेंगे share gained multiply by net effect of revaluation. जितना भी रीवैल्यूएशन पर नेट इफेक्ट आया उस पर उसको मल्टीप्लाई करेंगे जितना शेयर भी गेनिंग पार्टनर ने गेन किया है।
और सेक्रीफाइस पार्टनर के साथ क्या होगा, share sacrifice multiply by net effect of revaluation. जो भी रीवैल्यूएशन का नेट इफेक्ट है उसको जो उसको मल्टीप्लाई करेंगे जो भी शेयर सेक्रीफाइस किया सेक्रीफाइस पार्टनर ने। और लास्ट में हम सिंगल जर्नल एंट्री पोस्ट करेंगे और सारे का सारा जो रीअसेसमेंट और रीवैल्यूएशन है वो सारे का सारा इफेक्ट हमारा बैलेंस शीट में चला जाएगा। बुक वैल्यू चेंज नहीं होंगी, वो वैसे की वैसे रहेंगी, बस कैपिटल का अमाउंट शफल होगा, कैपिटल से निकल कर दूसरे की कैपिटल में चला जाएगा। सो जर्नल एंट्री हमारी बन जाएगी। अगर तो गेन हो रहा है रीवैल्यूएशन में, मीन्स जो नेट इफेक्ट आया वो गेन आया है, तो हम क्या करेंगे, गेनिंग पार्टनर्स कैपिटल और current account debit to sacrificing partner current और कैपिटल अकाउंट। अगर तो गेन आ रहा है तो गेनिंग पार्टनर को हम करना है डेबिट, क्योंकि उसके कैपिटल को डिक्रीज करना है। ऑलरेडी गेन आ गया ना वैल्यूएशन करने से, तो वो तो गेन कर रहा है, उससे कैपिटल लेकर अब दूसरे को देनी है जो उसके अगेंस्ट सेक्रीफाइस कर रहा है, उसकी एडजस्टमेंट होगी ना फिर। तो सेक्रीफाइस्ड पार्टनर की कैपिटल को इंक्रीज करेंगे क्रेडिट करके। और in case of loss on revaluation J journal entry आपकी ऑपोजिट हो जाएगी, mean sacrificing partners capital account या फिर current account debit to gaining partners capital account और करंट अकाउंट। ठीक है, सिंपल सी जर्नल एंट्री है, कुछ भी मुश्किल नहीं है, बहुत ही अच्छे तरीके से आप कर लोगे, मुझे पता लग गया है। सो चलिए टॉपिक को पूरे कंप्लीटली वे में समझने के लिए हम इसकी एक इलस्ट्रेशन कर लेते हैं। TS Grewal की बुक में से मैं इलस्ट्रेशन करवा रहा हूँ, illustration number 16। A B C are sharing profit and losses in the ratio of five is to three is to two. They decide to share the future profit and losses in the ratio of two is to three is to five with effect from 1 April 2019. They also decide to record the effect of following revaluation without affecting the book value of the assets and liability by passing an adjustment entries. हमारे पास बुक वैल्यू और रिवाइज्ड वैल्यू दी हुई है एसेट्स की और लाइबिलिटी की, और लास्ट में लिखा हुआ है pass necessary single adjustment entry. Single adjustment entry डालने को बोला है आपको क्वेश्चन में, तो आपने वो ही डालनी है। सो चलिए सॉल्व करते हैं इसको। सबसे पहले हम वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, कमेंट कीजिए और शेयर करें अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ जितना ज़्यादा हो सकता है। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। तो सबसे पहले हम कैलकुलेट करेंगे calculation of net effect of revaluation. अब जो रीवैल्यूएट कर रहे हैं एसेट्स और लायबिलिटीज को, उसकी कैलकुलेशन करनी है। सबसे पहले हमारे पास एसेट्स दिया हुआ है land and building. Land and building की बुक वैल्यू दी है 5 लाख और रिवाइज्ड वैल्यू दी है 5,50,000। मींस लैंड एंड बिल्डिंग क्या हो रही है, एप्रिशिएट हो रही है बाय 50,000 रुपीज। तो ये तो हमारा इंक्रीज हो गया, तो इसको तो ऐड करना है, ठीक है, इंक्रीज ऑफ एसेट ऐड करना होता है।
Increase in value of land and building लिख दीजिए और लिखिए रुपीज फिफ्टी थाउजेंड। नेक्स्ट है हमारे पास plant and machinery account two lakh fifty thousand और रिवाइज्ड वैल्यू उसकी लिखी है two lakh forty thousand, mean ये डिक्रीज हो गया एसेट हमारा कितना, टेन थाउजेंड। तो डिक्रीज इन एसेट को हम क्या करते हैं, सब्ट्रैक्ट करते हैं, तो इसको कर दीजिए decrease in value of plant and machinery minus ten thousand. Next है हमारे पास sundry creditor sixty thousand book value है और रिवाइज्ड वैल्यू है फिफ्टी फाइव थाउजेंड। अब सन्ड्री डेटर भी हमारे कम हो गए कितने, five thousand. So decrease in liability को हम ऐड करते हैं, तो ऐड वाले पहले दो लिख लेंगे और लेस वाले अलग से लिख लेंगे दो, ठीक है। So decrease in amount of sundry creditor कितना आ गया, फाइव थाउजेंड। लास्ट है हमारे पास outstanding expenses sixty thousand book value और रिवाइज्ड वैल्यू सेवेंटी फाइव थाउजेंड। अब आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस हमारी लाइबिलिटी होती है, जहां पर हमारी क्या हो गया, लाइबिलिटी इंक्रीज हो रही है तो बढ़ रही है, इसको क्या करेंगे, लेस करेंगे। तो लिखिए increase in amount of outstanding expenses minus में फिफ्टीन थाउजेंड। अब हम इनका टोटल लगा लेंगे और नेट इफेक्ट कैलकुलेट कर लेंगे। फिफ्टी थाउजेंड प्लस फाइव थाउजेंड हमारे पास आ गया फिफ्टी फाइव थाउजेंड और उसमें से सब्ट्रैक्ट किया टेन थाउजेंड तो बचा फोर्टी फाइव थाउजेंड, फिर सब्ट्रैक्ट किया फिफ्टीन थाउजेंड तो हमारे पास नेट गेन आ गया ऑन रीवैल्यूएशन इज थर्टी थाउजेंड। अब इसके बाद हम सेकंड स्टेप करेंगे, उसमें हम कैलकुलेट करेंगे सैक्रिफाइस और gaining ratio of all partners. अब सैक्रिफाइस और गेन निकालने के लिए सबसे सिंपल सा फार्मूला मैंने आपको बताया, old ratio minus new ratio. तीनों ही पार्टनर के नेम लिख लो लाइन में, ए बी सी, और सबसे पहले उनकी लिख लो ओल्ड रेशो। ओल्ड रेशो हमें गिवन है five is to three is to two, so five by ten, three by ten और टू बाई टेन। ऐसे ही हमें न्यू रेशो भी गिवन है, तो फिर लिख लीजिए न्यू रेशो। न्यू रेशो हमारी है two is to three is to five, so ये बन जाएगी two by ten, three by ten और फाइव बाई टेन। अब ओल्ड रेशो से न्यू रेशो सब्ट्रैक्ट करेंगे, five by ten minus two by ten, two ten हमारा एलसीएम आ गया और फाइव माइनस टू हुआ तो जे बच गया हमारा थ्री बाई टेन।
और।
बी का आ जाएगा three by ten minus three by ten, J हमारा जीरो नेट इफेक्ट आ गया। सी का आ गया two by ten minus five by ten, ten हमारा एलसीएम आ गया, टू माइनस फाइव जे आ गया हमारा minus three by ten. So old minus new करने से अगर पॉजिटिव वैल्यू आती है तो उसे हम बोलते हैं सैक्रिफाइस, नेगेटिव आती है तो गेन। तो ए का पॉजिटिव आ रहा है तो ए सैक्रिफाइस कर रहा है, सी की वैल्यू नेगेटिव आ रही है तो वो गेन कर रहा है।
और अब इसके बाद हम कैलकुलेट कर लेंगे proportionate amount of share of gain on revaluation. So A हमारा सेक्रीफाइस पार्टनर है, तो ए का सेक्रीफाइस शेयर निकालेंगे, कितना आ गया three by ten multiply by thirty thousand, J आ गया नाइन थाउजेंड। सेम वे में सी इज गेन्ड शेयर निकाल लेंगे, three by ten multiply by thirty thousand, J भी आ गया हमारा नाइन थाउजेंड। ये दोनों की फिगर सेम आएगी। अगर तो सेक्रीफाइस दो होते, गेनिंग एक होता, तो वो दोनों का अलग अलग अमाउंट आता और गेनिंग का एक आता, लेकिन जो सेक्रीफाइस दो थे दोनों का टोटल मिला के गेन के साथ टैली जरूर होगा। ओके, ये हमारे वर्किंग नोट कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम एक सिंपल सी जर्नल एंट्री डालेंगे और हमारा क्वेश्चन हो जाएगा कंप्लीट। एक जर्नल एंट्री लिखनी है, प्रॉफिट के केस में क्या करेंगे हम, गेनिंग पार्टनर को डेबिट करना है और सेक्रीफाइसिंग पार्टनर को क्रेडिट करना है, क्योंकि गेनिंग पार्टनर से हमने कैपिटल लेनी है, उसकी कैपिटल कम करनी है और सेक्रीफाइसिंग पार्टनर को देनी है ताकि उसका सेक्रीफाइस कम हो सके। सो जर्नल का फॉर्मेट ड्रा कर लीजिए, लिखिए डेट में 2019 अप्रैल फर्स्ट। सी हमारा गेन कर रहा है तो सी की कैपिटल को हम क्रेडिट डेबिट कर देंगे। C's capital account debit to A's capital account. Debit column में आ जाएगा सी कैपिटल के सामने नाइन थाउजेंड और क्रेडिट कॉलम में आ जाएगा ए के कैपिटल के सामने नाइन थाउजेंड। नरेशन आ जाएगी being the proportionate amount of gain on revaluation adjusted through a single journal entry. So चलिए शुरू करते हैं मीनिंग के साथ एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल के। एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल मींस कि कैपिटल ऑफ पार्टनर्स, जो भी पार्टनर्स ने कैपिटल बिजनेस में लगाई है उसको एडजस्ट करना है according to the requirement of reconstitution of firm. अब देखिए प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो तो हमने चेंज कर दी है, तो पार्टनर क्या करेंगे, जिसका प्रॉफिट कम हो चुका है वो बोलेगा कि कैपिटल भी अकॉर्डिंग टू द रेशियो लगाओ भाई, जितने जितने आपको प्रॉफिट मिल रहा है उस अकॉर्डिंग ही बिजनेस में कैपिटल होनी चाहिए। उसके लिए फिर वो क्या करते हैं, टोटल कैपिटल डिसाइड कर लेते हैं कि इतनी फर्म की टोटल कैपिटल होगी और उसको हम डिवाइड कर देते हैं among the partners in new profit sharing ratio. फिर जिसकी कैपिटल कम आती है उसको पैसे देने पड़ते हैं और एडिशनल कैपिटल इंट्रोड्यूस करनी पड़ती है, और जिसकी कैपिटल ज़्यादा हो जाती है रिक्वायर्ड से उसको हम रिफंड कर देते हैं, मीन्स फर्म उसको पैसे थोड़े दे देती है इन कैश। अब रीज़न क्या है एडजस्टमेंट करने की कैपिटल की? अगर हम capital according to profit sharing ratio नहीं एडजस्ट करते तो वो पार्टनर्स के बीच कन्फ्लिक्ट बना रह जाएगा। पार्टनर्स बोलेंगे कि मेरा शेयर तो आपने जितना था, सपोज वन थर्ड था, लेकिन अब टू फाइव कर दिया है, लेकिन मेरी कैपिटल जो वन लाख थी उसका आपने कम नहीं किया, वो भी कम करो या ज़्यादा करो ना, जिसने ज़्यादा प्रॉफिट शेयर लेना है उसको ज़्यादा कैपिटल मिलनी चाहिए, उसको कैपिटल भी बिजनेस में ज़्यादा इंट्रोड्यूस करनी चाहिए, और जिसने कम प्रॉफिट अर्न करना है तो उसकी कैपिटल भी उसके अकॉर्डिंग ही होनी चाहिए। इसलिए हम सारी कैलकुलेशन करते हैं और उसकी जो एडजस्टमेंट होती है उसके अकॉर्डिंग करते हैं ताकि जो रिक्वायर्ड कैपिटल है उसको मेंटेन कर सके। अब अकाउंटिंग ट्रीटमेंट भी इसका बहुत ही ईजी है, कुछ मुश्किल नहीं है। सिंपली दो जनरल एंट्री डालोगे। पहले तो अगर शॉर्टेज हो रही है कैपिटल के, किसी भी पार्टनर की कैपिटल में शॉर्टेज है तो वो नई कैपिटल बिजनेस में लेके आएगा, तो उसको सिंपल सी आप जनरल एंट्री डालोगे bank account debit to concern partners capital account. अगर आप फिक्स्ड कैपिटल वाला कर रहे हो तो उसमें आप क्या कर सकते हो, आप करंट अकाउंट से भी एडजस्टमेंट कर सकते हो। मीन्स कैश अगर नहीं भी देना चाहता पार्टनर तो आप सिंपली जनरल एंट्री क्या बना सकते हो, जो भी पार्टनर है concerned partners current account debit to concern partners capital account, means current account में आप डेबिट बैलेंस उसका खड़ा कर सकते हो और वो बाद में दे देगा जब भी देना हो। ओके, सेम वे में अगर एडजस्टिंग करना है हमने सरप्लस कैपिटल, अगर किसी पार्टनर की कैपिटल ज़्यादा है रिक्वायर्ड कैपिटल से तो वो हम क्या करेंगे, रिफंड करेंगे। तो उस केस में जनरल एंट्री बन जाएगी concern partners capital account debit to bank account. और अगर अभी फर्म पेमेंट नहीं करना चाहती, मीन्स कैश की कमी है या फिर पैसा नहीं है, तो हम बैंक की जगह पर करंट अकाउंट को भी यूज़ कर सकते हैं। तो फिर एंट्री बन जाएगी हमारी concern partners capital account debit to concern partners current account. Okay, so चलिए फटाफट से एक इलस्ट्रेशन करते हैं और अपना ये टॉपिक कंप्लीट करते हैं। TS Grewal की बुक में से मैं इलस्ट्रेशन 20 कर रहा हूँ। P, Q, R and S were partner in the firm sharing profit in the ratio of one is to four is to two is to three. On 1st April 2016 their balance sheet was as follow. Balance sheet दी हुई है हमें और नीचे लिखा गया है from the above data partner decide to share the future profit equally. अब इक्वल रेशियो में प्रॉफिट वो शेयर करेंगे। For this purpose the goodwill of the firm was valued at two lakh seventy thousand. Goodwill की वैल्यूएशन दी हुई है और आगे लिखा है the partner also agree the for the followings. Claim against workman compensation reserve was estimated at 2 lakh. Capital of the partner were to be adjusted according to the new profit sharing ratio by bringing और paying cash as the case may be. अगर कैश देना पड़ेगा तो कैश देंगे, अगर कोई शॉर्ट कैपिटल है उससे कैश लेंगे भी उस पार्टनर से। ओके।
और आपको बोला है prepare revaluation account, partners capital account and the balance sheet of the reconstitution firm. तो एक एडजस्टमेंट आपकी जहाँ पर है वर्कमैन कंपनसेशन फंड की, और एक एडजस्टमेंट गुडविल की है, और एक होगी आपकी कैपिटल एडजस्टमेंट। तीन है इसमें टॉपिक कवर हो रहे हैं इस क्वेश्चन में, तो इजी है। गुडविल वाले आपने अगर नहीं देखे तो मैं वीडियो के लिंक आपको सभी के दे दूंगा आई बटन में। अब सबसे पहले हमें रीवैल्यूएशन अकाउंट बनाने को बोला है, तो रीवैल्यूएट हुआ तो कुछ भी नहीं है, एसेट ना लायबिलिटी। एक जस्ट वर्कमैन कंपनसेशन जो हमें दिया है वो रिजर्व से ज़्यादा है क्लेम। रिजर्व हमारा है वन लाख सेवेंटी थाउजेंड और क्लेम हमारा है टू लाख का, तो थर्टी थाउजेंड जो ज़्यादा है वो रीवैल्यूएशन अकाउंट से हम लेंगे। तो वर्कमैन कंपनसेशन की मैं आपको वर्किंग नोट में एक जनरल एंट्री बना के दिखा देता हूं, जिससे आपको हेल्प हो जाएगी कि कैसे हमने कैलकुलेट किया है। जो वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व हमारा क्रेडिट है उसको हम डेबिट करेंगे वन लाख सेवेंटी थाउजेंड से, और रीवैल्यूएशन अकाउंट को डेबिट करेंगे, कितना डिफरेंस है थर्टी थाउजेंड से, टू कर देंगे provision for claim against workman compensation reserve. So claim हमारा आ जाएगा टू लाख का, ये हमारी जनरल एंट्री बन जाएगी। तो जो थर्टी थाउजेंड हमने डेबिट किया रीवैल्यूएशन अकाउंट को, वो रीवैल्यूएशन अकाउंट में जाएगा। तो रीवैल्यूएशन अकाउंट की डेबिट साइड पे आप लिख दीजिए provision for workman compensation claim account, कितना आ गया थर्टी थाउजेंड। और कोई भी आइटम हमें नहीं दी जो रीवैल्यूएशन अकाउंट में ट्रीट होनी है, तो जितना भी लॉस आया है इसको हम डिवाइड कर देंगे अमंग द पार्टनर्स। सो ये ट्रांसफर कर दीजिए, क्रेडिट साइड लिखिए by loss on revaluation transfer to P's capital, Q's capital, R capital और एस कैपिटल। जो थर्टी थाउजेंड का लॉस है और इनकी रेशो में हम डिवाइड करेंगे one is to four is to two is to three. तो पीस का शेयर निकल के आ गया thirty thousand multiply by one divided by ten, जो आ गया थ्री थाउजेंड। ऐसे ही क्यू का आ जाएगा ट्वेल्व थाउजेंड और आर का आ गया सिक्स थाउजेंड और एस का आ जाएगा नाइन थाउजेंड। अब इसके बाद हम बना लेते हैं कैपिटल अकाउंट। So partners capital account draw कर लीजिए, चार लेजर बनेंगे इसमें P Q R and S का। कैपिटल अकाउंट में सबसे पहले हम रिकॉर्ड करते हैं बैलेंस, जो कैपिटल का दिया हुआ है हमें बैलेंस शीट में। पी का है टू लाख और क्यू का है थ्री लाख, आर का है फोर लाख और एस का है फाइव लाख, जो ऐसे ही लिख देते हैं हम। तो लिखिए by balance brought down, P में लिख दीजिए टू लाख, क्यू में लिखिए थ्री लाख और आर में लिख दीजिए फोर लाख और एस में लिख दीजिए फाइव लाख। अब उसके बाद हमें एक दिया हुआ है गुडविल। गुडविल को भी हम क्या करेंगे, उसको भी डिस्ट्रीब्यूट करेंगे अमंग द पार्टनर्स, जो भी उसकी डेफिशिएंसी निकलती है। तो गुडविल का जो हम एडजस्टमेंट निकालते हैं उसके लिए सबसे पहले हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा सैक्रिफाइसिंग रेशो या फिर सैक्रिफाइस शेयर ऑफ पार्टनर।
तो सैक्रिफाइस शेयर निकालने के लिए हमें ओल्ड माइनस न्यू करना होता है। शेयर जो भी शेयर पार्टनर का ओल्ड है उसमें से न्यू सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारे पास सैक्रिफाइस शेयर या फिर गेन शेयर निकल जाएगा। अगर तो पॉजिटिव फिगर आई तो सैक्रिफाइस, नेगेटिव आई तो गेन। तो इसको भी हम टेबल के फॉर्मेट में कर लेते हैं। लिख लीजिए P Q R S partners के ऊपर नेम लिख लीजिए, नीचे लिख दीजिए यहाँ पर ओल्ड रेशो माइनस लिख दीजिए new share, old share minus new share. तो ओल्ड शेयर है हमारे पास पी का वन बाय टेन, क्यू का फोर बाय टेन और आर का है टू बाय टेन, एस का थ्री बाय टेन। और न्यू शेयर सभी का सेम है क्योंकि इक्वल है, इक्वल रेशो आ जाएगी one by four, one by four, one by four and one by four. अब सबसे पहले हम पी का सेक्रीफाइस या फिर गेनिंग शेयर निकालेंगे। तो ओल्ड माइनस न्यू करना है, one by ten minus one by four, LCM ले लिया हमारा आ गया फोर्टी और फोर को मल्टीप्लाई किया वन से आ गया फोर और टेन को मल्टीप्लाई किया वन से तो आ गया टेन। इक्वल टू जो निकल के हमारा आ जाएगा माइनस सिक्स बाय फोर्टी, क्योंकि टेन बड़ी वैल्यू है और उसके सामने माइनस है, तो माइनस में अगर फिगर आती है तो उसे हम क्या बोलते हैं, गेन। इसी तरह हम निकाल लेंगे क्यू का भी। क्यू का हमारे पास four by ten minus one by four, इसका एलसीएम लिया हमने forty, four multiply by four ये आ गया सिक्सटीन और वन मल्टीप्लाई बाय टेन ये आ गया टेन। सिक्सटीन माइनस टेन किया तो हमारे पास निकल के आ गया six by forty, means positive value आई है। पॉजिटिव वैल्यू का हम करेंगे क्या मानेंगे, sacrifice share. Okay, same way में हम कैलकुलेट कर लेते हैं आर का। आर का हमारे पास है two by ten minus one by four, ये हमारा निकला, एलसीएम ले लिया फोर्टी और टू मल्टीप्लाई बाय फोर किया तो एट आ गया और वन मल्टीप्लाई बाय टेन किया तो टेन आ गया। एट माइनस टेन किया तो माइनस टू बाई फोर्टी आ गया। जे भी माइनस में है तो जे हमारा क्या निकला, गेन। इसी तरह हम लास्ट कर लेते हैं हमारा एस का, three by ten minus one by four is equal to आ जाएगा फोर्टी, हमने एलसीएम ले लिया, थ्री बाय फोर किया तो ट्वेल्व आ गया, वन बाय टेन किया तो हमारा आ गया टेन, ट्वेल्व माइनस टेन किया तो हमारा निकल के आ जाएगा टू बाय फोर्टी। जे पॉजिटिव आ गई तो जे भी हमारा सेक्रीफाइस हो रहा है। अब पी और आर तो गेन कर रहे हैं और क्यू तो एस सेक्रीफाइस कर रहे हैं, दो पार्टनर गेन कर रहे हैं शेयर और दो पार्टनर सेक्रीफाइस कर रहे हैं। ओके, अब जो फर्म की गुडविल है हमारी टू लाख सेवेंटी थाउजेंड, उसको हम सेक्रीफाइस और गेनिंग रेशो में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। जो जो भी सेक्रीफाइस कर रहा है उत-, उसको उतना मिल जाएगा और गेनिंग वाले को उतना देना पड़ेगा। तो जनरल एंट्री क्या बनेगी इसकी हमारी, गेनिंग पार्टनर को हम करेंगे डेबिट और सेक्रीफाइसिंग पार्टनर को करेंगे क्रेडिट।
तो लिखिए P's capital account debit, R's capital account debit, to Q's capital account, to S capital account. P का गेनिंग शेयर निकाल लेते हैं हम, two lakh seventy thousand multiply by six divided by forty. ये कैलकुलेट करने के बाद हमारे पास आ गया 40,500। ऐसे ही हम आर का निकाल लेंगे, two lakh seventy thousand multiply by two divided by forty. ये कैलकुलेट करने के बाद हमारे पास आ गया 13,500। ये सेम ही रेशो क्यू और एस की भी है, तो क्यू का भी आ जाएगा 40,500 और एस का भी आ जाएगा 13,500, तो सेम ही कैलकुलेशन हो जाएगी। ओके, अब इस जर्नल एंट्री को हम पोस्ट कर देते हैं पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में। तो जो जो हमारे कैपिटल डेबिट हो रही है उनको हम डेबिट करेंगे, जो क्रेडिट हो रही है उनको क्रेडिट कर देंगे। पी और क्यू का हमारा हो रहा है डेबिट, तो पी के अकाउंट में हम करेंगे डेबिट और क्यू और एस के अकाउंट में करेंगे क्रेडिट। तो, तो पी के अकाउंट में देखिए डेबिट साइड लिख दीजिए to Q and S capital account कितना आ गया पी के अकाउंट में 40,500 और आर के अकाउंट में भी आ जाएगा 13,500, ये डेबिट साइड आ जाएगा। Okay, same way sacrifice partners जो क्रेडिट हो रहे हैं उनको हम क्रेडिट साइड लिख देंगे। तो लिखिए by P's and R capital account, means P's and R capital account से हमें पैसे मिले, कहाँ क्या क्या मिला, क्यू के मिल गया 40,500 और एस को मिल गया 13,500। ओके, अब हम इसमें पोस्ट करते हैं हमारा loss to revaluation account. P का लॉस है हमारे पास 3,000, क्यू का 12,000 और आर का 6,000 और एस का 9,000। ठीक है, तो ये हमारा कैपिटल अकाउंट हो गया कंप्लीट। अब हमें एक एडजस्टमेंट दी हुई है लास्ट में, second capital of the partner were to be adjusted according to the new profit sharing ratio. अब जो भी कैपिटल निकलेगी कैलकुलेशन करने के बाद उसको हम टोटल लगाएंगे पहले, ठीक है। जो भी माइनस प्लस करने के बाद कैपिटल बैलेंस निकलते हैं चारों पार्टनर्स के, उन बैलेंसेस का हम टोटल लगाएंगे और टोटल कैपिटल को हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे among the partner in new profit sharing ratio. चलिए एक वर्किंग नोट और बना लेते हैं एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल के नाम से। तो एडजस्टेड पीज कैपिटल सबसे पहले कैलकुलेट करेंगे। पी के पास क्रेडिट में है 2 लाख और डेबिट में है three lakh three thousand and forty thousand five hundred. तो दो आइटम माइनस वाली है, एक पॉजिटिव है, तो 2 लाख माइनस 3,000 माइनस 40,500, तो नेट पी की कैपिटल जो निकली है अब विदाउट एडजस्टमेंट वो है 1,56,500।
अब क्यू की कैपिटल का बैलेंस निकाल लेते हैं विदाउट एडजस्टमेंट। क्यू का ओपनिंग बैलेंस है हमारे पास थ्री लाख, उसमें एक चीज़ और क्रेडिट हुई है जो उसको गुडविल का शेयर मिला है वो है फोर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड, तो उसको हम ऐड कर लेंगे three lakh plus forty thousand five hundred और सब्ट्रैक्ट करेंगे जो डेबिट हुआ है लॉस रीवैल्यूएशन का, वो है ट्वेल्व थाउजेंड। तो जो नेट निकल के हमारे पास आ गया three lakh twenty eight thousand five hundred. Are का भी कैलकुलेट कर लेते हैं। आर के क्रेडिट साइड तो एक ही फिगर है, वो है फोर लाख का बैलेंस, उसमें से डेबिट साइड टू फिगर है वो सब्ट्रैक्ट हो जाएंगी। Four lakh minus six thousand minus three thousand, sorry thirteen thousand five hundred है, तो जो नेट निकल के हमारे पास आ गया three lakh eighty thousand five hundred. चलिए अब लास्ट में हम एस का कैलकुलेट कर लेते हैं। एस के भी क्रेडिट साइड दो आइटम है और डेबिट साइड एक सिंगल आइटम है। तो चलिए क्रेडिट की पहले हम ऐड कर लेते हैं, five lakh plus thirteen thousand five hundred minus उसमें से कर देंगे नाइन थाउजेंड जो लॉस है रिवैल्यूएशन का क्रेडिट डेबिट साइड। तो जो नेट निकल के हमारे पास आ गया five lakh four thousand five hundred. अब हम इन चारों के कैपिटल का टोटल लगा लेते हैं, वो हमारे फर्म की टोटल कैपिटल बन जाएगी। तो लिखिए total capital of the new firm बन गई थर्टीन लाख सेवेंटी थाउजेंड। अब इस न्यू फर्म की कैपिटल को हम डिस्ट्रीब्यूट करेंगे among the partner in new profit sharing ratio. तो ईच पार्टनर की रेशो अब क्या है, इक्वल है, तो वन बाय फोर इसको हम डिवाइड कर देंगे, thirteen lakh seventy thousand multiply by one by four, तो जो नेट निकल के हमारा आ गया three lakh forty two thousand five hundred each. Means हर पार्टनर्स की कैपिटल का बैलेंस कितना होगा, three lakh forty two thousand five hundred each. तो बैलेंस आपको कैरी डाउन निकल के मिल गया है, जो भी डिफरेंस आएगा उसको हम बैलेंसिंग फिगर करेंगे, उसका कैश लेना होगा या देना होगा। ओके, तो चलिए बढ़ते हैं कैपिटल अकाउंट की ओर। कैपिटल अकाउंट की ओर आप एक दो लाइन छोड़कर नीचे लिखिए टू बैलेंस कैरी डाउन, सभी का सेम आ जाएगा three lakh forty two thousand five hundred, three lakh forty two thousand five hundred चारों में लिख दीजिए। ओके, अब हम करेंगे बैलेंसिंग। तो बैलेंसिंग करते हैं, हमने टोटल लगाया पहले पी का, पी का जो डेबिट साइड है उसका टोटल ज़्यादा आएगा क्योंकि बैलेंस ज़्यादा हो गया है। डेबिट साइड का टोटल हमारे पास आ गया थ्री लाख एट्टी सिक्स थाउजेंड और क्रेडिट साइड का टोटल है ओनली टू लाख। तो बैलेंस निकला क्रेडिट साइड, तो लिखिए बाय कैश अकाउंट कितना आ गया one lakh eighty six thousand. Okay, same way में हम क्यू का निकाल लेते हैं। क्यू का भी टोटल ज़्यादा आ जाएगा डेबिट का क्योंकि ओपनिंग बैलेंस कम है, तो क्यू का टोटल हमारे पास आ गया three lakh forty four thousand five hundred और ओपनिंग बैलेंस है हमारे पास थ्री लाख और एक जो गुडविल का शेयर मिला था वो है 40,500। सब्ट्रैक्ट करने के बाद हमारा जो कैश नेट लेकर आना है उन्होंने वो आएगा 14,000। अब आर का क्रेडिट साइड का टोटल ज़्यादा है 4 लाख और क्रेडिट साइड का टोटल इसका कम आया है।
ओके।
जब डिफरेंस निकाला तो हमारे पास निकल के आ गया एट थर्टी एट थाउजेंड। तो लिखिए इसको to cash account balancing figure 38,000 R के कॉलम में आ जाएगा। ओके, सेम वे हम लास्ट में कैलकुलेट कर लेते हैं हमारे एस का शेयर। तो एस का भी क्या है, 5 लाख उसकी कैपिटल का बैलेंस है, 13,500 उसको गुडविल मिली है, क्रेडिट साइड का टोटल ज़्यादा है तो इसको लिख लीजिए 5,13,500। इसमें से हमने सब्ट्रैक्ट किया 9,000 और सब्ट्रैक्ट किया 3,42,500, तो निकल के आया हमारा 1,62,000। ये हमारा कैश पे करना पड़ेगा हमें इसको, एस को। ओके, तो ये हमारा पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद हम बनाएंगे balance sheet of the reconstituted firm as on first April 2016। Liability assets दो कॉलम बना लीजिए। लाइबिलिटीज में सबसे पहले लिखिए कैपिटल पी क्यू आर एस की सेम कैपिटल है 3,42,500 ईच आ जाएगी, टोटल हमारा आ जाएगा 13,70,000। उसके बाद लाइबिलिटी साइड लिख दीजिए सन्ड्री क्रेडिटर, वो है 2,30,000 के, और एक हमने प्रोविज़न क्रिएट की है, अभी पेमेंट नहीं की क्योंकि ये एस्टिमेटेड क्लेम है, तो इसको लिख देते हैं provision for workman compensation claim कितना है वो 2 लाख। एसेट साइड लिख दीजिए फिक्स्ड एसेट हमारे पास कितने हैं 12,70,000 के, और करंट एसेट है, करंट एसेट की थोड़ी सी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी क्योंकि बिजनेस में कैश आया भी है और बिजनेस से कैश गया भी है। अब करंट एसेट का बैलेंस लिख दीजिए, करंट एसेट हमारे पास 5,30,000। टोटल लगा लेते हैं एसेट साइड का और लाइबिलिटी साइड का, दोनों का टोटल हमारे पास आ गया 18 लाख 18 लाख। तो बैलेंस शीट हमारी इक्वल हो चुकी है, तो कोई भी चक्कर नहीं है, हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है। तो ये हमारा चैप्टर जहाँ पर कंप्लीट होता है। अगर कोई डाउट है तो एज यूजुअल मेरा जो लाइन है मैं आपको बोलूँगा कि प्लीज़ कमेंट कीजिए, हमारे यूट्यूब पर कमेंट कीजिए, इंस्टाग्राम पर हमें डीएम कीजिए, फेसबुक पर हमें मैसेंजर पर मैसेज कीजिए, या फिर हमें मेल कीजिए अपने क्वेश्चन, हम उसका रिप्लाई ज़रूर करेंगे। ठीक है, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, कमेंट कीजिए और शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव के साथ जितना ज़्यादा हो सकता है। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। Thanks for watching, bye bye, good morning, good afternoon, good evening, good night. जब भी आप वीडियो को देख रहे हो, सत श्री अकाल।